Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ हिस्ट्री की बुक नंबर टू का chapter one through the eyes of traveller. और अगर सही से बोला जाए तो ये है चैप्टर फाइव क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री का through the eyes of traveller. तो बुक टू शुरू हो चुकी है और अब हम जो है एक न्यू टाइम पीरियड को स्टडी करने वाले हैं। अब हम अपनी कंट्री के बारे में पढ़ने वाले हैं ट्रैवलर्स के नज़रिए से। यही है इस चैप्टर का नाम, through the eyes of traveller. Now traveller मतलब क्या होता है, तो जैसे कि आजकल तो हम देखते ही रहते हैं यूट्यूब पे, हम व्लॉग्स देखते हैं लोगों के कि कोई कहीं बाहर घूमने गया, कोई फॉरेन कंट्री गया, कोई दुबई गया है, कोई यूएसए गया है। इंडिया में ही हम देखते हैं अलग-अलग जगहों के, कोई केरला गया तो वहाँ का व्लॉग है, अलग-अलग व्लॉग्स हम लोग देखते हैं। अब आप तुम लोग क्यों देखते हो व्लॉग? तुम कहोगे कि दीदी एंटरटेनमेंट के लिए देखते हैं, हमें अच्छा लगता है थोड़ी देर देख के कि जगह को हम देख रहे हैं। दूसरा रीज़न क्या होता है, दूसरा रीज़न भैया ये हो गया कि दीदी कुछ जानने को मिल जाता है कि अच्छा यार इस सिटी में ऐसे होता है, इस कंट्री में ऐसे होता है, न्यू न्यू इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो इसी तरीके से गाइज ये कोई आज की चीज़ें नहीं है, हमने नहीं बनाई है ये चीज़ें। ये जो ये जो मतलब एक तरीका है ना, ये तब से चलता आ रहा है बहुत पुराने ज़मानों से। तो ऐसे ही पुराने ज़माने में भी क्या होता था कि ट्रैवलर्स, तब तो भाई टेक्नोलॉजी भी नहीं थी, ये तो नहीं है ना भैया प्लेन की टिकटें करा दी और तुम बैठो भैया गाड़ी से एयरपोर्ट पहुंचो, प्लेन में कहीं भी पहुंच जाओ दुनिया के कोने में, तब ये सीन नहीं होता था। तब तो ट्रैवलिंग करना भी बहुत ही बाबा आदम का खेल होता था, यानी कि बहुत ही मुश्किल काम हुआ करता था अपना जो है ट्रैवलिंग करना भी। बट उस ज़माने में भी जो है ट्रैवलर्स इंडिया आते थे और इंडिया के बारे में खूबसूरत चीज़ें फिर लिखा करते थे और कुछ कमियां जो उन्हें लगती थी कि यार ये चीज़ ऐसी है, ये चीज़ ऐसी है, वो भी लिखते थे। तो वही सब आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हो। तो इस चैप्टर में हम मेनली तीन ट्रैवल अकाउंट्स पढ़ने वाले हैं, तीन ट्रैवलर्स के, एंड उसको डिटेल में स्टडी करेंगे हम लोग। अब टाइम पीरियड क्या है इसका, टेन टू जो है सेवेंथ सेंचुरी तक का टाइम पीरियड इसमें हम पढ़ने वाले हैं। और आप देखोगे कि कौन-कौन से ट्रैवलर्स इंडिया आए एंड उन्होंने इंडिया के बारे में क्या-क्या चीज़ें लिखी। That's it, you will study in this chapter. तीन मेन ट्रैवलर्स के बारे में पढ़ोगे, अल बिरूनी, इब्न बतूता, फ्रैंकोइस बर्नियर और उनकी किताबों के बारे में। बाकी भी ट्रैवलर्स के बारे में वन मार्कर्स के रूप में आप पढ़ोगे कि वन मार्कर में उसका क्वेश्चन आ जाए। डिटेल में तो इन तीनों के बारे में ही पढ़ोगे, Al Biruni, Ibn Battuta and Francois Bernier. So let's start with this chapter. बहुत सिंपल सा चैप्टर है, बहुत जल्दी मैं आपको समझा देती हूँ। तो ट्रैवलिंग करना, जैसे कि आज के ज़माने में जो है ट्रैवलिंग करने के अलग-अलग पर्पस होते हैं, तो वैसे ही सबसे पहले आपको चैप्टर में ये पूछा गया है कि ये सोचो कि भाई इतने पुराने ज़माने में जब भैया शिप से आना ही इतना मुश्किल था इंडिया तक या किसी भी कंट्री तक जाना, इतने तूफान रास्ते के अंदर, नेविगेशन सिस्टम इतना अच्छा नहीं था, मैप्स भी नहीं हुआ करते थे इतने अच्छे, तब भी लोग ट्रैवल करके क्यों आया करते थे? What was the reason for travelling? तो ट्रैवलिंग के तब भी बहुत सारे जो है रीज़न होते थे। सबसे पहला था इन सर्च ऑफ वर्क। जो लोग ट्रैवल किया करते थे कुछ काम की तलाश में भी लोग ट्रैवल किया करते थे कि कुछ काम मिलेगा उससे उनकी लाइवलीहुड चल जाएगी।
In order to escape also, कई बार जैसे ऐसा हो कि जिस जगह पे, जिस राज्य में कुछ लोग रह रहे हैं वहाँ कुछ हमला हो गया, लूटपाट हो गई, तो लोग वहाँ से भाग जाते थे, दूसरी जगह पे ट्रैवल करके जाते थे, इसलिए होता था। नेचुरल डिजास्टर से भी भागने के लिए जो है बचने के लिए लोग भागा करते थे अपने घरों को छोड़ के और कहीं दूसरी जगह में जाके सेटल होते थे। बहुत सारे ट्रेडर इवन चाइना से, मैं आप बोलो कि इटली से कहो तुम, और तुम कहो from all over the world guys, हमारे इंडिया के अंदर तो लोग ट्रेड के लिए आते थे, हमारी स्पाइसेस, हमारे मेटल्स हो गए, हमारा कपड़ा हो गया, हम सब कुछ जो है बेचा करते थे, हम बहुत ज़्यादा ट्रेड किया करते थे। वैसे ही हर कंट्रीज़ के बीच में ट्रेड, अब तुमने हड़प्पा वाला चैप्टर पढ़ा, चैप्टर वन, भाई उस ज़माने में ट्रेड हो रहा था, बी सी ई के टाइम पे ट्रेड हो रहा था, तो अब तो होता ही था। तो ट्रेड के लिए ट्रैवलर्स आते थे, सोल्जर्स ट्रैवल करते थे, इवन प्रीस्ट, प्रीस्ट भी ट्रैवल करते थे एक दूसरे से दूसरी जगह, जिससे वहाँ जाके वो लोगों को अलग अलग बातें समझा पाए। जैसे हमने लॉर्ड बुद्धा वाले चैप्टर में पढ़ा कि जो हमारा चैप्टर नंबर फोर था कि कैसे अशोका ने धम्मा महात्मा अपॉइंट करे थे, जो जो धम्म होता था उसको जाके पूर्व को लोगों को समझाया करते थे, ठीक है। और पिलग्रिमेज के लिए यानी कि तीर्थ स्थलों पे लोग जाया करते थे, तीर्थ स्थल पे बहुत लोग ट्रैवल करके जाते थे। So there was n number of reason जिसके लिए लोग ट्रैवल करते थे। एंड सबसे बड़ा क्या हुआ, एडवेंचर के लिए लोग ट्रैवल करते थे, ठीक है। तो ये जो ग्लोब ट्रॉटर्स होते हैं वो आज की दुनिया में ही नहीं होते कि हम भैया बैकपैक उठाए और भाई वो निकल दिए अपने सफ़र पे, पुराने ज़माने से ये तब होता जा रहा है, ठीक है जी। तो अब जब हमारे ट्रैवलर्स ट्रैवल करते थे तो वो क्या-क्या चीज़ें विटनेस करते थे। जैसे कि देखो तुम अगर ट्रैवलर व्लॉग भी अगर देखते हो, या अगर मैंने कहा कि भैया तुम दुबई घूमने गए हो, तो तुम आके क्या मेरे से बात करते हो, मुझे बताओगे दीदी बड़ा ही अलग सा लगा वहाँ जाके, तो इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है वहाँ पे, और वहाँ पे सी हमने देखा, जैसे किसी ने अगर सी नहीं देखा जैसे, तो उसको लगेगा दीदी बीच हमने देखी, ये ऐसे इसके पास में ये रेस्टोरेंट देखा, लोगों को देखा, वहाँ के लोग ऐसे हैं, ये वो, ये सब चीज़ें बताओगे। आप गए हो, आप मान लो कि आप गए हो इटली, आप गए हो मैक्सिको, आप गए हो कहीं पे भी आप गए हो, तो वहाँ की आके बातें बताओगे। तो वैसे ही जैसे ही लोग किसी जगह पे आते थे, जैसे इंडिया में लोग आते तो सबसे पहले हमारा लैंडस्केप देखते थे कि इंडिया कैसा है, पहाड़ भी हैं, प्लेन इलाके भी हैं, कल्चर देखते हैं कि भाई कैसा कल्चर है। अब इंडिया का तो है ही इतना सुंदर कल्चर, डिफरेंट डिफरेंट कल्चर है। भाई पंजाब चले जाओ तो आपको पंजाबी लोग दिख जाएंगे, गुजरात चले जाओ गुजराती लोग दिख जाएंगे, अलग खाना, अलग कपड़े का पहनावा, अलग बोलचाल, ठीक है, अलग अलग लैंग्वेजेस। तो कई कुछ ऐसे ट्रैवलर थे उस ज़माने के कि वो जब इंडिया आए या वो कहीं पे भी गए तो उन्हें जो अलग अलग चीज़ें दिखी ना कि यार यहाँ पे तो ये काम बड़ा अलग सा हो रहा है, तो उन्होंने इन डिफरेंसेस को और ये अलग अलग सी चीज़ों को नोट डाउन कर लिया। कुछ बड़े समझदार पढ़े लिखे से उन्होंने इनको डायरियों में लिख लिया और उनको फिर उन्होंने बाद में पब्लिश कराया, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, ट्रैवल लॉग्स, ठीक है। अब सब्जेक्ट क्या होते हैं ट्रैवल लॉग्स के, जैसे हम कहते हैं ना ट्रैवल व्लॉग, तो वो ट्रैवल व्लॉग नहीं, ट्रैवल लॉग्स होता है ये, ठीक है। तो क्या क्या सब्जेक्ट्स होते हैं ट्रैवलर्स के लॉ अकाउंट्स के? ट्रैवल लॉग्स को आप ट्रैवल अकाउंट्स भी कह सकते हो, ट्रैवलर्स ने जो डायरी लिखी और उन्हें बाद में पब्लिश कराया।
तो वो उनका अफेयर क्या होता था? बेसिकली उन्होंने किस पर्पस पे लिखते थे? तो सबसे ज़्यादा जब भी कोई ट्रैवलर किसी जगह पे जाता था और लिखता था अपनी किताब के अंदर तो वो होता था अफेयर ऑफ द कोर्ट. यहाँ कोर्ट मतलब कचहरी नहीं है, कचहरी से ज़्यादा आप समझ सकते हो राज्यसभा, क्योंकि तब किंगडम्स के टाइम की बात हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं, जब इंडिया में किंगडम्स अलग अलग हुआ करते थे। और इस समय पे जो जो एरिया हम पढ़ने वाले वो मुगल डायनेस्टी वाला पढ़ेंगे, जब मुगल रूल हो रहा था, तुगलक का रूल आप पढ़ोगे इसमें, उसमें कौन सा ट्रैवलर आया, तो वो वाले टाइम में जो राज्यसभाज होती थी वहाँ का लिखते थे, वो रिलीजियस इश्यूज़ के ऊपर लिखते थे कि रिलीजियस प्रैक्टिसेस के बारे में लिखते थे, और आर्किटेक्चरल फीचर जो इंडिया का ब्यूटीफुल आर्किटेक्चर फीचर्स है उसके बारे में जो है ट्रैवलॉग्स में लिखा जाता था। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आर्किटेक्चर की बात करो तो इससे अगला चैप्टर जो आएगा हमारा चैप्टर नंबर सेवन, जिसके लिए आप मुझे बहुत बार कह रहे हो, definitely I will be teaching you that also. तो चैप्टर सेवन विजयनगरा वाला जो हमारा चैप्टर है उसमें आपको बताया जाएगा कि एक ट्रैवलर जिनका नाम था अब्दुल रज़ाक समरकंदी, ठीक है, तो ये लर्न कर लो, वन मार्कर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो गए थे विजयनगर, ठीक है, और वहाँ जाके वो वहाँ जाके उन मतलब मेस्मराइज हो गए थे विजयनगर का एम्पायर का स्ट्रक्चर देख के, आर्किटेक्चर देख के, कि उन्होंने उसके बारे में फिर पूरा बताया था। तो चैप्टर सेवन में बहुत सारी डिटेल्स आप पढ़ोगे विजयनगरा के बारे में, जो कुछ भी आप पढ़ोगे वो इनके अकाउंट से। तो ट्रैवल के जो अकाउंट्स होते हैं वो हमारा हिस्ट्री जानने के लिए बहुत बड़ी सोर्स है, समझे कि अगर हमें अपनी हिस्ट्री के बारे में जानना है, अब भाई हमारे वाले लोगों ने तो इतना नहीं लिखा होगा अपने बारे में, उन्हें तो लग रहा था daily day to day life है, कोई बाहर से बंदा आया तो उसने लिखा तो हमें पता चला अच्छा हमारी कंट्री में ऐसा होता था, और ये ये चीज़ों से हमारी हिस्ट्री हमें और अच्छे से समझ में आई। ठीक है, अब जो है आपको यहाँ पे एक सोर्स पढ़ाती हूँ मैं। मैंने कोशिश करी है कि मैं सोर्सेज भी इसमें ऐड करती रहूँ, जो बॉक्सेस दिए होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि हमारे इंडिया के अंदर जो है आ, सिर्फ आउटसाइड ट्रैवल ही होता था या वर्ल्ड में सिर्फ एक कंट्री से बाहर ही ट्रैवल होता था। इनफैक्ट इंडिया के अंदर तो आपको बता रखा है कि मुगल एम्पायर के टाइम पे जो ट्रैवलर्स होते थे वो विद इन कंट्री के अंदर ही घूमते थे और उस पर लिखा करते थे। जैसे मैंने कहा ना, आप केरला जा रहे हो, कोई अभी तक केरला नहीं गया, कोई अभी तक नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में अगर आप घूमने नहीं गए हो, आप असम जाओगे आपको बिल्कुल लगेगा I want to go Assam, I want to see वो टी गार्डन्स वगैरह जो हमारे होते हैं। ठीक है, मैं अभी तक नहीं गई हूँ तो मुझे मुझे वो देखना है। ठीक है, तो कोई कोई जगह जैसे जहाँ आपको जाना है, आप अभी तक इंडिया में भी आपने ट्रैवल नहीं करोगे, वैसे ही जो है यहाँ पे मुगल एम्पायर के समय पे भी जो अलग अलग एडमिनिस्ट्रेटर्स होते थे वो इंडिया में ही घूमते थे और अलग अलग जो चीज़ों को देखते थे। ये पॉपुलर ट्रेडिशन है इंडिया का, यहाँ पे फोकलोर्स वगैरह को रिकॉर्ड किया करते थे। ठीक है, ओके, तो अब पढ़ते हैं हम हमारे पहले ट्रैवलर के बारे में इन डिटेल, जिनका नाम क्या है, अल बिरूनी। तो अल बिरूनी जी की बुक का नाम क्या है, इनकी बुक का नाम है किताब उल हिंद। जो इन्होंने इंडिया के ऊपर बुक लिखी उसका नाम क्या है, किताब उल हिंद। ठीक है, अब इनके इंडिया आए कैसे, कौन है ये, इनके बाद लाइफ के बारे में भी आपको क्वेश्चन आ सकता है। Describe who was Al Biruni, how he came to India, उनकी एजुकेशन के बारे में बताओ। इस पर ऐसे क्वेश्चन बन के आएंगे, शॉर्ट लॉन्ग एमसीक्यूज।
तो इसमें सी के लिए भी अगर आप पढ़े हो तो सारे क्वेश्चन यहीं कवर हो जाएँगे, ठीक है। तो अल बिरूनी का जन्म हुआ था he was born in nine seven three learn कर लो इस डेट को ईयर को ख्वाज़रम में, जो प्रेजेंट डे उज़्बेकिस्तान है। तो ख्वाज़रम क्या पे है? अब प्रेजेंट डे उज़्बेकिस्तान में, ठीक है। ख्वाज़रम उस ज़माने में जो है जो है ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लर्निंग सेंटर होता था, यानी कि वहाँ पे लोग जो है लर्निंग करने के लिए, पढ़ने लिखने के लिए जाया करते थे और अल बिरूनी की भी जो एजुकेशन हुई थी वो बहुत बेस्ट हुई थी। और ये चीज़ आप नोटिस करोगे इन तीनों ही ट्रैवलर्स में कि उस ज़माने में ना बहुत पढ़े लिखे लोग जो हैं, ये ये तीनों बहुत पढ़े लिखे, बहुत लर्नेड मैन थे। ये नहीं कि बस ऐसी, जैसे कि अब अगर ट्रैवल कर रहे हैं तो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं है, मौज मस्ती वाले हैं, पढ़ने का कोई शौक़ नहीं है, नहीं घूमना आवारागर्दी करनी है, नहीं, ये बहुत ज़्यादा लर्नेड पीपल थे। और इसलिए जब इन्होंने ट्रैवल करा तो इन्होंने ट्रैवलिंग को सिर्फ अपनी मस्ती के लिए ट्रैवल नहीं करा। हमारी आज तक देख रहे हो आप इसके बारे में, इनके ट्रैवल अकाउंट से इंडिया के बारे में जानोगे कुछ कुछ चीज़ें और बाकी उन्होंने लिखा, तो ये काफ़ी लर्नेड मैन थे। इन्होंने अपनी जो ऐसे इन्होंने घूमा तो उसको हमारे तक आज तक हम पढ़ पाए बिकॉज इनको पता थी एजुकेशन की value and they wrote it, ठीक है। तो इनको बहुत सारी लैंग्वेजेस आती थी अल बिरूनी को। तो सी यू ई टी के एग्जाम के लिए बाकी के लिए वैसे ही आप लर्न कर लो कौन कौन सी लैंग्वेजेस इन्हें आती थी। तो इन्हें सीरिया आती थी, अरेबिक आती थी, पर्शियन आती थी, हिब्रू आती थी, संस्कृत भी इन्हें आती थी। इंडिया की सीखी थी इन्होंने, मतलब समझ लो तुम, संस्कृत भी इन्हें आती थी, ठीक है। अब अगर तुम्हें बताऊं कि इनको ना ग्रीक फिलोसोफर्स के बारे में पढ़ने का भी शौक था, जो पॉलिटिकल फिलोसफीज़ है जैसे प्लेटो की हो गई, ये सब इन्हें पढ़ने का शौक था, बट ग्रीक तो इन्हें आती नहीं थी, तो फिर इन्होंने कैसे पढ़ी? तो जो ग्रीक जो है इन फिलोसफीज़ का ट्रांसलेशन होता था अरेबिक में, उससे इन्होंने ये चीज़ें पढ़ी थी, ठीक है। तो ये इनकी लाइफ की कुछ जैसे होती है ना, लाइफ का बैकग्राउंड हो गया, वो उस पर आपको क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अब आते हैं हम टॉपिक 1.1 पे, फ्रॉम ख्वाज़रम टू पंजाब। अब भाई ये ख्वाज़रम के अंकल पंजाब तक कैसे पहुँचे, इंडिया तक कैसे पहुँचे और आके हमारे यहाँ पे बुक कैसे लिखी, ठीक है। मतलब हमारे बारे में देख के बुक इन्होंने बाद में ही लिखी थी। चलो, तो ये आए थे, आने का इनका सिलसिला शुरू होता है तब जब 1017 के अंदर, यानी कि 1017 के अंदर महमूद गजनी जो था ना, महमूद गजनी, उसने हमला करा था ख्वाज़रम पे। और जब वो हमला करता था तो बहुत सारी चीज़ें चुरा के लेकर जाता था, लूटपाट करता था। तो वो जैसे बहुत सारी चीज़ें लूटता था तो इन्होंने बंधक भी बनाया करते थे जो लूटते थे ऐसे जाके। तो महमूद ने गजनी ने क्या करा, उसने ना बहुत सारे स्कॉलर्स को, क्योंकि ख्वाज़रम तो लर्निंग सेंटर था, हाँ बहुत पढ़े लिखे लोग होते थे, तो उसने बहुत सारे स्कॉलर्स को, पोएट्स को ना किडनैप करा वहाँ से और अपनी कैपिटल ले गया गजनी के अंदर। महमूद ऑफ गजनी बोला जाता है ना इसीलिए, तो अपनी कैपिटल सिटी जो है गजनी में वो ले जाता है। अब अल बिरूनी उनमें से एक थे। जब अल बिरूनी पहले वहाँ जाते हैं तो उन्हें अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि वो हॉस्टेज एक बंधक बन के आए थे, किडनैप होके आए थे, किडनैप नहीं कहेंगे हॉस्टेज कहते हैं, ठीक है। तो फिर ग्रेजुअली उन्हें अच्छा लगने लगता है गजनी सिटी और वो वहाँ पे अपनी बहुत सारी लाइफ गुजारते हैं।
इवन अपनी डेथ भी वहीं होती है उनकी, सत्तर साल तक जब वो जीते हैं तो उनकी डेथ भी होती है, तो इंडिया से वापस वो वहीं जाते हैं, वहीं पे जो है उनकी डेथ हो जाती है गजनी में, ठीक है। तो अब जब अल बिरूनी गजनी में रहते थे तो वहाँ पे उनका इंटरेस्ट इंडिया में डेवलप हो जाता है, ठीक है। एंड उन्होंने जो है ना, जो संस्कृत वर्क्स ऑफ एस्ट्रोनॉमी थे, मैथमेटिक्स थे, मेडिसिन थे, उनका ट्रांसलेशन हो रखा था अरेबिक में, उनको पढ़ना जो है वो शुरू कर देते हैं। तो उनका इंडिया में इंटरेस्ट बढ़ना शुरू हो जाता है। तो he wanted to visit India, may be possible उन्हें इंडिया आने का भी मानो जो वो इंडिया के बारे में पढ़ रहे थे। तो क्या होता है, पंजाब जो है वो गैजनवाइट एम्पायर में आ जाता है, यानी कि पंजाब के ऊपर कब्जा हो जाता है महमूद गजनी का। एंड उससे क्या होता है भाई, उनको मौका मिल जाता है अल बिरूनी को इंडिया विजिट करने का। तो उस बहाने अल बिरूनी इंडिया आते हैं और इंडिया आके फिर क्या करते हैं, हमारे इंडिया के बहुत सारे ब्राह्मण्स के साथ, प्रीस्ट के साथ, स्कॉलर्स के साथ रहते हैं, इंडिया में रहते हैं और रहकर संस्कृत सीखते हैं। हमारे जो रिलीजियस स्क्रिप्चर्स थे, हमारे टेक्स्ट हो गए, उनको पढ़ते हैं, समझते हैं, हमारे फिलोसॉफिकल टेक्स्ट को यहाँ इंडिया में रहते हैं, पढ़ते हैं। एंड बहुत सारे जगह पे ट्रैवल करते रहते हैं, पंजाब में, नॉर्थ इंडिया में ट्रैवल करते रहते हैं। अब उस ज़माने में ट्रैवल लिटरेचर अरेबिक लिटरेचर का पार्ट था, यानी कि अरेबिया जो ये पूरी अरेबियन कंट्रीज़ है, यहाँ पे लोग ट्रैवल लिटरेचर पढ़ते थे, यानी कि लोग रोज़ अखबार और पोएम्स वगैरह पढ़ के बोर हो गए थे, तो कुछ मसालेदार चीज़ें पढ़ने के लिए लोग ट्रैवल लिटरेचर पढ़ रहे थे। वहाँ फेमस थी ये चीज़ कि लोग जो ट्रैवल कर रहे हैं उसको लिख रहे हैं, ये चीज़ का चलन था। तो इसीलिए जो है ना ट्रैवल लिटरेचर बहुत फेमस थी वहाँ पे। ट्रैवल लिटरेचर में सहारा डेजर्ट से लेकर रिवर वोल्गा तक अलग-अलग चीज़ों को लिखा जाता था। तो इनको भी आइडिया आ जाता है कि भैया मैं भी लिख देता हूँ। तो अल बिरूनी भी फिर क्या करते हैं, इंडिया आए वो, इन्होंने इंडिया में इतनी सारी चीज़ें सीखी, इंडिया देखा, तो इन्होंने लिख दी अपनी किताब उल हिंद, ठीक है। तो अब अल बिरूनी की जो किताब उल हिंद थी, it was written in Arabic, simple and clear. अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अल बिरूनी जी की किताबुल हिंद पे बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। शॉर्ट आए, लॉन्ग भी आ सकता है, वैसे शॉर्ट ही आएगा ज़्यादातर। तो आपको इसमें आएगा क्वेश्चन, बताओ कैसी थी ये बुक, इसका स्ट्रक्चर कैसा था, इसके कंटेंट क्या था, आएगा क्वेश्चन, नोट डाउन करो, ठीक है। वैसे मैंने नोट्स बना रखे हैं, वहाँ से आपको मिल जाएगा। और नोट्स के लिए आपको कुछ नहीं करना है, मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे जाना है, वहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट गाइस मैंने नोट्स अपलोड करे हैं। I am not charging anything from you कि जाओ भाई वहाँ से ये वो कुछ नहीं भैया, फ्री में नोट्स डले हुए, वहाँ से जाके चेक कर लो। अभी बहुत सिंपल क्लियर लैंग्वेज के I am providing you, so go and take it from my Instagram I D. Okay चलो भाई, अब आते हैं हम अपने अल बिरूनी एंड किताबुल हिंद के ऊपर। तो अल बिरूनी ने अपनी किताबुल हिंद लिखी, लैंग्वेज क्या थी उसके अरबिक। अब भैया कई बच्चों को समझ में ही ना आए, एग्जाम में क्वेश्चन आता है बताओ कौन सी लैंग्वेज में लिखी हुई थी, सी यू ई टी में आ जाए, एम सी क्यू में आ जाए, तो मेरे को किसी को ध्यान ही नहीं होगा, अरे अरेबिक में लिखी थी वो, और बहुत ही सिंपल एंड क्लियर। ये बहुत वॉल्यूमनेस यानी कि बहुत मोटी किताब लिखी थी, बड़ी बड़ी किताब थी ये, और इसमें एट्टी चैप्टर्स थे, ठीक है। अलग अलग सब्जेक्ट्स के ऊपर थे, रिलीजन के ऊपर था, ठीक है, फिलोसफी के ऊपर था, फेस्टिवल्स के ऊपर था, एस्ट्रोनॉमी के ऊपर था, अल्केमी के ऊपर, मैनर्स और इंडिया के कस्टम्स के ऊपर, इंडिया की सोशल लाइफ, इंडिया के वेट्स, वेट्स क्या हो गए वो जो एक किलो, दो किलो, चार किलो, पाँच किलो जो तराजू के जो वो होते हैं ना वो रखते हैं जिनको वे मेजर करने के लिए। वेइंग सिस्टम के बारे में भी उन्होंने लिखा क्योंकि इट्स इंपॉर्टेंट, हर जगह पे अलग अलग वेइंग सिस्टम भी उस समय पे जो है फॉलो करा जाता था, ठीक है। मैनर्स के बारे में, इंडिया के मेजर्स के बारे में और आइकोनोग्राफी, लॉज और मीट्रोलॉजी, अलग अलग चीज़ों के बारे में इन्होंने अपनी इस बुक के अंदर लिखा। अब जो अल बिरूनी था, इनका जो राइटिंग स्टाइल था ये बहुत ही ज़्यादा अलग टाइप का था। ये हर चैप्टर को एक अलग वे में प्रेजेंट करते थे। तो इनका राइटिंग कैसी थी, ये ना जब भी कोई चीज़ लिखते थे तो उसको क्वेश्चन से स्टार्ट करते थे कि एक क्वेश्चन लिखा कि ऐसा क्यों होता है, उसके बाद उसका डिस्क्रिप्शन दिया संस्कृत के अंदर और कंक्लूड करा with comparison with other culture, यानी कि अपने कल्चर से ये किसी और कल्चर से कंपैरिजन कर दिया कि इन्होंने एक बात लिखी है ऐसा क्यों होता है इंडिया में, फिर उसको बताया संस्कृत के ट्रेडिशन के बेस पे ऐसे इसलिए इंडिया में होता है, और फिर उसका कंपैरिजन कर दिया कि अच्छा अरेबिया में तो ऐसा होता है, वहाँ पे ऐसा होता है, वहाँ पे ऐसा होता है। इस टाइप से उन्होंने जो है अपनी बुक को प्रेजेंट करा था, जिससे उनकी बुक जो है वो इंटरेस्टिंग लगे, ठीक है। तो हिस्टोरियंस का व्यू क्या है अल-बिरूनी के वर्क के ऊपर, तो जब हिस्टोरियंस ने अल-बिरूनी की ये किताब पढ़ी तो उनको क्या लगा कि ये कैसे राइटर हैं, तो उन्होंने अल-बिरूनी के बारे में बताया कि अल-बिरूनी ने ये जो, जो है ये स्ट्रक्चर कॉपी करा ना कि क्वेश्चन होगा फिर उसका आंसर होगा फिर उसका कंपैरिजन करा होगा, ये उन्होंने उसमें ना मैथमेटिकल ओरिएंटेशन देख रही हो कि उन्होंने ये चीज़ मैथमेटिक्स से फॉलो की है, उन्होंने मैथमेटिकल वे में जो है पूरी हमारे कंट्री का जो है लिटरेचर को बताया है। बिरूनी ने अरेबिक में लिखा, लोगों की लाइफ के बारे में लिखा, हमारे पूरे कॉन्टिनेंट के डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें उन्होंने लिखी, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने ऐसा लिखा था। He was familiar with translation and adaptations of Sanskrit, Pali and Prakrit text into Arabic. तो उन्हें पता था कि किस तरीके से Sanskrit, Pali and Prakrit text जो है अरेबिक में जो है वो ट्रांसलेट होते हैं, तो इसलिए उन्होंने अपनी बुक भी अरेबिक लैंग्वेज में लिखी। और पता है जब वहाँ के लोग हमारे बारे में पढ़ रहे हैं, हमारी संस्कृत, पाली, प्राकृत टेक्स्ट पढ़ रहे हैं, तो मैं भी क्यों ना लिखूँ, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें, ऐसा नहीं कि अल-बिरूनी ने ही लिखा, बहुत सारे हमारे मेडिसिन्स के ऊपर हमारी स्टोरीज़ हो गई, फेबल्स हो गई, बहुत सारी चीज़ें जो है ना अरेबिक में ट्रांसलेट होती थी। बट अल-बिरूनी को लगता था कि ये और बेहतर वे में ट्रांसलेशन हो सकता है या मैं और बेहतर वे में लिख सकता हूँ, इसलिए उन्होंने ये वाला क्राइटेरिया से लिखा था, ठीक है। अब अल-बिरूनी की किताबुल हिंद हमने पढ़ ली है। अब हम आते हैं अपने दूसरे ट्रैवलर के ऊपर जिनको ग्लोब ट्रॉटर बोला जाता है, यानी कि पूरी दुनिया घूमने वाला इंसान, जिनका नाम है इब्न बतूता। तो आई होप आप अल-बिरूनी के बारे में समझ चुके होंगे। चलो एक क्वेश्चन पूछती हूँ, कमेंट सेक्शन में बताओ अल-बिरूनी का बर्थ कहाँ पे हुआ था, कौन से सिटी में हुआ था, कौन से साल में हुआ था, एंड अल-बिरूनी जो है पंजाब कैसे पहुँचे थे। दो बात अभी बता दो, फिर इनके ऊपर भी क्वेश्चन पूछूंगी, ठीक है। तो चलो अब आते हैं हम अपने सेकेंड ट्रैवलर के ऊपर, इब्न बतूता, और जो इन्होंने बुक लिखी उसका नाम क्या है, रिहला, ठीक है। तो 2.1 टॉपिक पे आ गए हैं हम एन अर्ली ग्लोब ट्रॉटर। तो इब्न बतूता की जो बुक ऑफ ट्रैवल्स है उसका नाम है रिहला, और ये भी लिखी गई है अरबिक के अंदर। इसमें इंडिया के बारे में ना, मतलब इब्न बतूता ने तो इंडिया को बहुत ही सुंदर वे में प्रेजेंट करा है। इंडिया की रिच कल्चर की डिटेल्स, हमारे यहाँ के बाज़ारों के बारे में इन्होंने बताया। इन्होंने हमारे यहाँ के कोकोनट देखा था तो ये काफ़ी हैरान हो गए थे, उसके बारे में बताया। तो इन्होंने बहुत ब्यूटीफुली हमारी कंट्री को प्रेजेंट करा है, हमारे कल्चर को बहुत सुंदर वे में प्रेजेंट करा है। और कौन से टाइम पीरियड के, फोर्टीन सेंचुरी के पीरियड को इन्होंने डिफाइन करा था। दैट वाज द टाइम जब वो इंडिया आए थे, ठीक है। अब अल बिरूनी कौन थे उनके बारे में अगर आपको लिखने को आए, जस्ट टेल अबाउट हिम। तो अल बिरूनी जो है वो टैंजीर में इनका जन्म हुआ था। जो, अ, अगर इनका अगर हम बात करें कि जिस फैमिली में ये पैदा हुए थे ना, तो ये बहुत ही रिस्पेक्टफुल फैमिली में पैदा हुए थे। इनकी फैमिली की पूरी फैमिली बहुत एजुकेटेड थी और वो लोग जाने जाते थे, अ, इस बात के लिए कि इनकी जो पूरी फैमिली थी वो जो शरिया है, जो इस्लामिक रिलीजियस लॉ है, जिसके बारे में अभी भक्ति सूफी ट्रेडिशन वाला जो चैप्टर है हम उसमें और डिटेल में स्टडी करेंगे, अभी जो अगला चैप्टर होगा ऐसे वो मैं आपको पढ़ाऊंगी। तो उसकी बहुत नॉलेज रखती थी इनकी पूरी family, and he was also very educated and learned, ठीक है। तो अपनी फैमिली की तरह ही इन्होंने भी best education pi and he was very literate, बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे थे। बट बित-, अ, इब्न बतूता पढ़े लिखे होने के बावजूद इनके दिमाग में ये चीज़ पक्की थी कि सिर्फ पढ़ाई लिखाई नहीं, मेरे को तो जो है ना दुनिया को अगर समझना है तो उसको मुझे ना एक्सपोजर चाहिए होगा, मुझे एक्सपीरियंसेस। उस ज़माने में इनकी सोच ऐसी थी कि मुझे किताबें पढ़नी है, किताबी ज्ञान मुझे चाहिए, पर मुझे एक्सपोजर भी चाहिए, मुझे आंखों देखी चीज़ों को देखना है। तो इसलिए इन्होंने ट्रैवल करना जो है वो शुरू कर दिया। अब ये इंडिया कैसे आए थे, वो भी तो कोई चीज़ वो रहा होगा ना कोई तरीका, भाई कैसे आए ये इंडिया। जैसे अल बिरूनी तो महमूद गजनी लेके गया उन्हें वहाँ और फिर ऐसे ऐसा कुछ हो गया तो वो आए। अब इब्न बतूता कैसे आए थे, तो इब्न बतूता तो घूमने के शौकीन थे, तो वो इंडिया आने का उन्होंने फैसला करा था 1332 में, और 1333 में वो इंडिया आ गए थे। अब देखो जब वो इंडिया आए थे ना, इंडिया आने से पहले वो पिलग्रिमेज करके आए थे मक्का की, ठीक है। और उसके अलावा वो पहले, उससे भी पहले मतलब आप मान लो और भी बहुत जगहों पे जो है उन्होंने ट्रैवल कर रखा था। जैसे वो सीरिया घूमे हुए थे, इराक घूमे हुए थे, पर्शिया घूमे हुए थे, Yemen, Oman and few trading posts, uh, of coast of East Africa में भी वो घूमे हुए थे। बट इंडिया आने से पहले ये एक बार पिलग्रिमेज के लिए मक्का जाते हैं एंड then उसके बाद में ये इंडिया आ जाते हैं। इब्न बतूता फाइनली सिंध, सिंध मतलब क्या, इंडिया पहुंच जाते हैं। 1333 के अंदर ये इंडिया पहुंचते हैं और फिर इंडिया आके क्या होता है चलो देखते हैं। तो why did, अगर हम बात करें तो Ibn Battuta came to India and आए, घूमने आए थे, समझने आए थे इंडिया को, और आके उन्होंने किया क्या, मतलब ऐसे घूम के चले गए क्या वापस?
What he did in India basically. तो इब्न बतूता ने जो है ना उस समय पे हमारे यहाँ पे जो है ना दिल्ली में मोहम्मद बिन तुगलक का रूल चल रहा था। He was the Sultan of Delhi and उनकी ना काफ़ी रेपुटेशन बनी हुई थी, तुगलक की रेपुटेशन बनी हुई थी, उसके बारे में मतलब बातें चल रही थी उनके बारे में कि वो ना काफ़ी अच्छे पैट्रॉन है। पैट्रॉन मतलब, पैट्रॉन मतलब होता है boss, but here patron doesn't mean boss, मतलब वो ना जैसे पोएट्स हैं, राइटर्स हैं, उनको मतलब पैसे देते हैं और कि लिखो तुम हमारे बारे में, काफ़ी ना मतलब इज्जत देते थे मतलब वो, और सपोर्ट करते थे ऐसे लोगों को। तो इसीलिए जो है अल-बिरूनी ने इनके बारे में सुना था, तो इसलिए जैसे ही ये इंडिया आए, डे-, सिंध आए थे, तो ये ना कहाँ पहुँच गए, ये दिल्ली के लिए निकल पड़े। तो दिल्ली जब पहुँचने के लिए रास्ते में पहले मुल्तान आया, फिर उच आया, जो बेसिकली मुल्तान अब तो पाकिस्तान में है, बट तब वो पहले मुल्तान गए, फिर उच गए और फिर वो दिल्ली पहुँचते हैं। अब जैसे ही वो दिल्ली आए और सुल्तान इनसे मिले तो वो तो इम्प्रेस हो गए इससे, तुगलक इनसे इम्प्रेस हो जाते हैं क्योंकि ये इतने बड़े पढ़े लिखे इंसान थे, तो वो इनको दिल्ली के काजी बना देते हैं। काजी मतलब क्या हुआ, ये दिल्ली का जज बना देते हैं इब्न बतूता को। ये काफ़ी सालों तक दिल्ली के अंदर काजी बन के रहते हैं। एंड एक समय ऐसा आया जब इनको ना मतलब कि कोई कुछ ऐसे इनके ऊपर शक हो गया और इनको जो है ना आ, इनके ऊपर विश्वास घात जैसा कुछ हो गया होगा कि इन पे विश्वास नहीं रहा था, तो इनको प्रिजन में भी यानी कि जेल में भी डाल दिया गया था। फिर जब इनकी सुल्तान, फिर जब इनकी सुल्तान के साथ में मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगी, नहीं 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 ये तो बेकसूर है या जो भी कुछ हुआ होगा, तो फिर इनको वापस से इंपीरियल सर्विस में यानी कि इनकी जॉब इन्हें वापस दे दी जाती है।
Then
इनको सुल्तान ऑर्डर करते हैं 1342 में कि तुम चाइना जाओ, और मे बी इनकी दिल की जो है ना वो ख्वाहिश पूरी हो गई होगी जब इन्हें चाइना जाने को कहा होगा, क्योंकि he was a globe trotter, कहाँ जॉब कर रहे हैं उसके बाद में <laughs> जेल चले गए, तो इन्हें चाइना जाने का ऑर्डर आता है as sultan's envoy to Mongol ruler, कि तुम मंगल के रूलर के पास ना मेरे इन्वॉय, इन्वॉय मतलब मेरे एम्बेसडर, मेरे दूत बन के तुम वहाँ पे जाओगे, ठीक है। तो ये निकल पड़ते हैं चाइना के लिए। बट चाइना जाने से पहले ये क्या करते हैं, अब इनको इंडिया में थे, अब इंडिया से अब इन्होंने साउथ इंडिया नहीं घूमा था, मालदीव्स नहीं घूमा था भाई साहब इन्होंने, और इन्होंने पूरा मलाबार कोस्ट यानी कि केरला वगैरह नहीं देखा था, तो इनको जो है इन्होंने केरला नहीं देखा था, तो इनका बड़ा मन था, तो इसलिए ये पहले चाइना जाने से पहले पूरा साउथ इंडिया घूमते हुए जाते हैं। तो फर्स्ट ही, अ, जो है proceeded to Malabar coast, basically Kerala वाला एरिया जो है हमारा फ्रॉम सेंट्रल इंडिया, तो सेंट्रल इंडिया घूमते हुए केरला गए, केरला से मालदीव्स गए, मालदीव्स में 18 महीने रुकते हैं, वहाँ के जज बन के रहते हैं। Then he went to Sri Lanka, फिर श्रीलंका गए, फिर दोबारा मलाबार कोस्ट आए, केरला वापस आए ना, फिर जो है मालदीव्स गए। And before resuming his mission to China visited Bengal and Assam as well. फिर एक बार बंगाल भी गए, एक बार असम भी गए, सब जगह जब घूम लिए, थोड़े थोड़े दिन विजिट कर लिया, अपना काम कर लिया वहाँ पे। Then he took a ship to Sumatra.
And from there another ship to Chinese port town of Zaitun, ठीक है, करंटली नोन एज ख्वानजू। तो ये ख्वानजू है, मुझे चाइनीज़ नहीं आती है, सॉरी गाइस। तो बेसिकली ये काफ़ी घूम घुमा के फाइनली चाइना भी जो है पहुँच जाते हैं। चाइना में ये बीजिंग तक ट्रैवल करते हैं और फिर जब बिल्कुल थक जाते हैं इतना घूम घूम के, तो 1347 में अपने घर वापस चले जाते हैं। घर का इनका जो है तांजरीन में, ठीक है। अब इनका जो अकाउंट है जो उन्होंने लिखा उसको काफ़ी ज़्यादा ना मतलब कंपेयर करा जाता है मार्को पोलो के अकाउंट से, जो इंडिया आया था from Venice. Marco Polo is a very famous traveller, तो जैसा उसने कुछ लिखा था उससे कंपेयर करा जाता है। अगर हम बात करें कि इब्न बतूता ने क्या-क्या लिखा जब भी ये कहीं विजिट करते थे, तो ये जब वहाँ जाते थे तो वहाँ का कल्चर, वहाँ के लोग, वहाँ के बिलीव्स, वहाँ के वैल्यूज़ के बारे में लिखते थे। इंडिया में भी इन्होंने कुछ ऐसा ही करा था, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, डेंजर्स ऑफ ट्रैवलिंग। ये टॉपिक नहीं है बेसिकली, आई थिंक जो सोर्स है ये आपकी बुक की, आप बॉक्स था तो या पता नहीं चैप्टर के बीच का भी पार्ट है, देख लो आप, पर बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने यहाँ लिखा है। तो डेंजर्स ऑफ ट्रैवलिंग क्यों लिखा है यहाँ पे कि भाई उस ज़माने में ट्रैवल करना आसान नहीं था। ये नहीं कि भैया शिप पलट गया तुम्हारा, तुम डूब गए, तुम मर गए, यही बात है, नहीं, और भी बहुत खतरे होते थे ट्रैवलिंग करने के अंदर। नहीं कि टिकट बुक कराई ट्रेन की, प्लेन की और निकल लिए, अरे यार रात को चल यार घूमने चलते दोस्तों के साथ प्लान बनाने, गाड़ी उठाई, पेट्रोल की टंकी फुल और पहुँच गए, नहीं, ऐसा नहीं होता था, काफ़ी दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता था। तो ग्लोब ट्रॉटर यानी कि जो ऐसे ट्रैवल करते थे वो हजार्डियस यानी कि तुम्हारी जान पे भी खतरा हो सकता था। आज की सोसाइटी में आप सोच भी नहीं सकते हो कितना खतरा हो सकता था उस ज़माने में। तो इब्न बतूता ने बताया कि उन्हें 40 डेज़ लगे थे मुल्तान से दिल्ली पहुंचने में। मुल्तान से दिल्ली पहुंचने में उन्हें 40 दिन लगे थे and about 50 days from Sindh to Delhi, और सिंध टू दिल्ली पहुंचने में उन्हें फिफ्ट, जो है 50 डेज़ लगे। कहाँ आप इस, इस समय में ये एरिया 4 से 5 घंटे में ही कवर कर सकते हो और तब 50-50 दिन लग जाते थे। The distance from Daulatabad to Delhi, now where is Daulatabad, if anyone knows comment करके बताओ और सब वहीं से देखना, ठीक है। तो फ्रॉम दौलताबाद टू दिल्ली मैं पिन करूंगी, ठीक है, देखते हैं किसको बताया। तो distance from Daulatabad to Delhi was covered in 40 days, तो 40 दिन में आप दौलताबाद से दिल्ली पहुंचते थे। And Gwalior to Delhi took 10 days, तो ग्वालियर टू दिल्ली अगर आप आज, आज आपको जाना हो तो आप एक दिन के अंदर भी पहुंच जाओगे, ठीक है, कुछ ही घंटे लगेंगे आप लोगों के, और तब 10 दिन लग जाते थे। अब भाई ठीक है टाइमिंग लग रहा है, कोई नहीं, चलो चलता है, बट टाइमिंग के साथ में ये था कि जब वो चल के जा रहे हैं तो उन पे हमले भी होते थे, इट वॉज नॉट सिक्योर। बहुत सारे जो डाकू होते थे, लुटेरे होते थे, वो उन पे हमला कर देते थे। उनके ना मतलब कि उन्हें पता होता था कि राजा महाराजा से मिल के आए हैं तो सोने के सिक्के होंगे, खाने पीने की चीज़ें होंगी, कुछ चीज़ होगी, वो लूट लिया करते थे। तो ज़्यादातर ट्रैवलर कारवान में चलते थे। तो कारवान जो आजकल भी जैसे लोग वो वैन ले लेते हैं और घूमते हैं ना, तो ये कोई आज के काम नहीं, ये तब से चलते आ रहे हैं। तो कारवान में इकट्ठे इकट्ठे लोग घूमा करते थे एंड जो है बहुत सारे कंपेनियंस लेके, और इसलिए कि जिससे कि जो हाईवे रॉबर्स है, जो रास्ते के जो डाकू होते हैं ना, वो तुम्हारे पे अटैक ना कर पाए, या चोर जो हो गए बेसिकली वो तुम्हारे पे अटैक ना कर पाए। बट फिर भी अटैक होते थे, जैसे कि इनकी कारवान को अटैक कर दिया गया था जब वो मुल्तान से दिल्ली आ रहे थे, इन्हें बहुत चोट भी लग गई थी, इनके कुछ ट्रैवलर्स मर भी गए थे, बट जैसे तैसे ये इंडिया पहुँच जाते हैं।
ऐसे
कोई भी जो ट्रैवलर्स ऐसे घूमा करते थे, तो जब वो वापस जाते थे अपने शहर में जहाँ से वो आए थे, तो वहाँ के जो रूलर्स होते थे ना, वो उन्हें ऑर्डर देते थे कि तुम लिखो अब जब कुछ भी तुम देख कर आए हो। और अब हमें और भी बता रखा है among the best knowns of these writers, कुछ ऐसे राइटर्स जिन्होंने बहुत अच्छा कुछ लिखा है अपने ट्रैवल अकाउंट्स में, वो सिर्फ ये तीनों ही नहीं है, जो बेस्ट नोन है वो आपको यहाँ नाम उनका गिवन है। पहले वही रज़ाक समरकांदी जिन्होंने साउथ इंडिया विजिट करा था फोर्टीन फोर्टीज़ में, जिसमें विजयनगर के बारे में इन्होंने बताया था। Mahmud Wali Balkhi who travelled very widely in the sixteen twenties, जो इंडिया आए थे सिक्सटीन ट्वेंटीज़ में। Sheikh Ali Hasan who came to North India in seventeen forties. तो there are other travellers also, तो ये तीन ट्रैवलर्स के बारे में भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब some of these authors were fascinated by India and one of them was Mahmud Balkhi. तो महमूद बाल्खी तो इतने ज़्यादा ही इंडिया में आके फैसिनेट हो गए थे कि ये एक सॉर्ट ऑफ संन्यासी बन गए थे इंडिया में आके। Others such as Hasan were disappointed and disgusted with India. तो ये जो है इनका जो नाम बताया है ना आपको, शेख अली हाजन, इन्हें इंडिया, नॉर्थ इंडिया जब इन्होंने विजिट करा तो इन्हें पसंद नहीं आया, डिसअपॉइंटेड थे, इन्होंने he felt disgusted where they expected to receive a red carpet treatment. तो इन्हें तो लगा था कि इन्हें इन्हें रेड कारपेट ट्रीटमेंट मिलेगा, तो इन्हें ऐसा कुछ नहीं लगा, तो इसलिए ऐसा कुछ हुआ होगा इनके साथ। Most of them saw India as a land of wonders. तो बेसिकली बात यह रहती थी कि हर एक जो ट्रैवलर होता था ना, उसका मन करता था यार एक दिन तो लाइफ में इंडिया तो ज़रूर घूमना है, इंडिया तो ज़रूर घूमना है, क्योंकि इंडिया ऐसा लगता था लैंड ऑफ वंडर्स सभी लोगों को, हम थे भी सोने की चिड़िया। ओके, तो अभी हम अपने थर्ड ट्रैवलर के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिनका नाम है Francois Bernier. But before that कुछ और ट्रैवलर्स के बारे में भी हमें बता रखा है, जैसे कि पोर्चुगीज़ इंडिया में आए 1500 में, इन्होंने गोवा को भी अपनी कॉलोनी बनाया, और जो है इन्होंने इंडिया के जितने भी हमारे कस्टम एंड रिलीजियस प्रैक्टिसेस है उसके बारे में लिखा। अब एक ट्रैवलर का नाम गिवन है Jesuit Roberto Nobili, even translated Indian text into European languages. इन्होंने इंडिया के जो टेक्स्ट थे उनको जो है यूरोपियन लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करा। और एक बहुत ही फेमस लर्नेड मैन है जिनका नाम है डॉर्टे बर्बोसा, इन्होंने डिटेल्ड अकाउंट लिखा था साउथ इंडिया का, ठीक है। After 1600 we find growing number of Dutch, English and French travellers coming to India. तो 1600 के बाद में तो बहुत सारे ट्रैवलर्स इंडिया आना शुरू हो जाते हैं, जैसे जीन बैप्टाइस्ट ट्रेवनियर ने ट्रैवल टू इंडिया करा था छः बारी, एंड वो बहुत ही ज़्यादा मतलब फैसिनेट हो गए थे हमारे इंडिया का ट्रेड देखकर। इवन वो हमारे इंडिया के ट्रेड को ओटोमन एम्पायर के और ईरान के ट्रेड से कंपेयर करते थे, क्योंकि हम लोग हर चीज़ में ट्रेड करते थे, चाहे वो मसाला हो, चाहे वो चाय पत्ती हो, चाहे वो आप मान लो कि कपड़ा हो, बहुत चीज़ों के अंदर, चाहे वो प्रेशियस गोल्ड हो, मेटल्स हो और ठीक है। तो some of these travellers like the Italian doctor Manucci never return to Europe and settle down in India. तो कुछ तो यहाँ रह ही जाते थे, जैसे मनुकी यहाँ नहीं गए थे। तो अब हम पढ़ने वाले अपने थर्ड ट्रैवलर के बारे में, जिनका नाम है फ्रेंकोइस बर्नियर। और ये एक डॉक्टर थे, एक पॉलिटिकल फिलोसोफर थे, एक हिस्टोरियन थे और ये मुग़ल एम्पायर में आए थे, मतलब मुग़ल एम्पायर देखने आए थे ये इंडिया और अपॉर्चुनिटी सीख करने आए थे कि कुछ जॉब वॉब इनकी मिल जाए इनको, ठीक है। बारह साल तो ये जो है सिक्सटीन फिफ्टी सिक्स से सिक्सटीन सिक्सटी एट तक ये ना बहुत ही ज़्यादा क्लोज रहे थे मुग़ल कोर्ट के। और मुग़ल कौन से प्रिंस के? बेसिकली दारा शिकोह के। दारा शिकोह कौन है? दारा शिकोह शाहजहां का सबसे बड़ा बेटा है, ठीक है। And later a intellectual and a scientist with Danishmand Khan and Armenian noble at Mughal court जो है फ्रेंकाइज बर्नियर रहे, ठीक है। तो पहले ये तो फिजिशियन रहे थे, यानी कि एक तरीके से डॉक्टर रहे थे किसके, दारा शिकोह के, और उसके बाद में ये साइंटिस्ट मतलब रिसर्च वगैरह करी इन्होंने दानिशमंद खान के साथ, जो एक मुगल नोबल था, ठीक है जी। अभी क्या होता है, अब इन्होंने क्या करा, 3.1 टॉपिक आता है आपका कंपेयरिंग ईस्ट एंड वेस्ट, और इसमें आप जानोगे कि इन्होंने अपनी बुक के अंदर लिखा क्या था। तो एक तरीके से अगर मैं सिंपल लैंग्वेज तो बताऊं कि इन्होंने इंडिया का कंपैरिजन करा था यूरोप के साथ में, ईस्ट और वेस्ट का कंपेरिजन करा था, ईस्ट ही हमें कहते हैं इंडिया को, और कहीं ना कहीं इन्होंने जो भी लिखा उसमें हमारी इन्फीरियर इमेज दिखाई, हमारी इमेज इन्होंने कम दिखाई और यूरोप को एक लेवल ऊपर दिखाया कि इंडिया में ये चीज़ अच्छी नहीं है, बुरी नहीं है, बुरी है, और हमारी अच्छी इमेज नहीं बनाई, हमारी कमियां हाईलाइट करी और यूरोप को एक लेवल ऊपर दिखाने की कोशिश करी हर राइटिंग में इन्होंने अपनी। Bernier travelled and wrote accounts on things he saw and compared India and Europe. तो इन्होंने इंडिया और यूरोप को कंपेयर करा कि नहीं भैया वो ज़्यादा बेटर है। इन्होंने बहुत सारी राइटिंग्स करी लुइस एक्स वन we के लिए। वो लुइस के बारे में पढ़ा था ना हमने, लुइस फिलिपी बर्बन फैमिली वाला, ठीक है, उन्हीं के कोई आप जो है रिश्तेदार हैं ये, ठीक है, उन्हीं के डायनेस्टी के किंग है ये Louis X one V, Louis fourteen. इनको जो है ये क्या करते थे, लिखा करते थे, जो इन्होंने इंडिया में देखा पढ़ा उनको भेज दिया करते थे लुइस एक्स वन we के पास में, और फिर प्रिंट इनको कराया जाता था, ठीक है। Bernier describe what he saw in India as a bleak situation. तो इंडिया ने, इंडिया को ना इन्होंने एक बहुत नाजुक हालत में दिखाया as compare to development in Europe. तो इन्होंने कहा डेवलपमेंट यूरोप में तो इतना हो गया, इंडिया तो बहुत नाजुक हालत है मैं इस समय में, ठीक है। एज हमें बाद में पता चला कि इनका जो पूरा का पूरा जो इन्होंने इंडिया के बारे में लिखा वो हर चीज़ एक्यूरेट नहीं थी, कुछ चीज़ थी एक्यूरेट बट काफ़ी नहीं थी एक्यूरेट, काफ़ी चीज़ें इन्होंने बढ़ा चढ़ा के इंडिया की बुराई करी। अब हुआ क्या भाई साहब कि इनकी बुक बहुत फेमस हो गई, तो जो क्रिटिसिज्म इन्होंने इंडिया का करा, जो इंडिया की जो है सिचुएशन को अच्छा इन्होंने नहीं दिखाया, वो इनके आके लोगों ने बहुत पसंद करा और इनकी बुकें बहुत बिकी, बहुत ज़्यादा बिकी थी इनकी किताबें, ठीक है। बर्नियर वर्क्स को पब्लिश करा फ्रांस में इन 1670-71 में इनकी बुक छपी फ्रांस में, ठीक है।
उसके बाद इनकी बुक छपती है इंग्लैंड के अंदर ट्रांसलेट होके, फिर डच में छपी, फिर जर्मन में, इटालियन में, और नेक्स्ट फाइव ईयर्स में बार बार छपती रही इनकी बुक। तो ओरिजिनली तो फ्रेंच में लिखी थी इन्होंने, फिर इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई, डच में, जर्मन में, इटालियन में। बिटवीन 1670 से 1725 में इनकी बुक का आठ बार रीप्रिंट कराई गई इन फ्रेंच लैंग्वेज। यानी कि जैसे हमारी एनसीईआरटी का री एडिशन होता है ना, तो फ्रेंच वालों को इतनी पसंद आ रही थी कि इंडिया की ब्लीक सिचुएशन दिखा रही है ये, तो आठ बार इसको रिपीट करा गया। इंग्लिश में ये, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज में ये 1684 के बाद से तीन बार रीप्रिंट हुई। और ये बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट था क्योंकि जब हमारा अरेबियन और पर्शियन स्कॉलर्स ने या ट्रैवलर्स ने लिखा हमारे बारे में, वो तो उनके अकाउंट तो बहुत फेमस नहीं हुए, जैसे अल्बेरूनी का हो गया, इब्न बतूता का हो गया और बाकियों का, तो उनके तो इतने फेमस नहीं हुए, उनका भी ट्रांसलेशन हुआ तो उनका तो नहीं पढ़ा गया इतना, जहाँ पे इंडिया की तारीफ़ दिखाई गई, इंडिया को सुंदर दिखाया गया, अच्छा कल्चर हमारा दिखाया गया, अच्छा ट्रेड, वहाँ तो वो तो इतना नहीं चला। पॉपुलर क्या चीज़ हुई, जहाँ पे हमारी नाजुक हालत दिखाई गई और हमारी जो है बेसिकली आप कह सकते हो कमियाँ इन्होंने दिखाई थी, वो चीज़ बहुत पॉपुलर हुई, ठीक है। चलो अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक में। अब फ्रैंकोइस बर्नियर ने जो करा उसके बारे में आप एंड में पढ़ोगे। अब हम वापस आएंगे अल बिरूनी जी पे। अल बिरूनी ख्वाज़रम वाले, जिन्होंने बहुत ही ज़्यादा समझदार पढ़े लिखे थे, संस्कृत भी इन्होंने सीखी, और ये जो है इनकी बुक का नाम क्या है, किताबुल हिंद, ठीक है। तो जब अल बिरूनी इंडिया आए थे तो making sense of an alien world, Al Biruni and the Sanskrit tradition. तो जैसे कि जब ये आए इंडिया में तो बिल्कुल एलियन ही थे ये, तो इन्हें तो कुछ नहीं पता था, धीरे धीरे रहे यहाँ पे सीखे, तो क्या इन्होंने सीखा इंडिया में और बुक में क्या लिखा, that you will know in this topic. Okay, तो ज़्यादातर जो ट्रैवलर्स आते हैं ना और जो वो भी कुछ लिखते हैं तो वो बेसिकली डिफरेंसेस बताते हैं, हमारी सोसाइटी में ऐसा है, इस सोसाइटी में ऐसा है, और उस सोसाइटी को जानने के लिए उन्हें सोसाइटी में जाना पड़ेगा और समझना पड़ेगा। बट काफ़ी सारे ट्रैवलर्स को कुछ बैरियर्स फेस करने पड़ते हैं जब भी वो सोसाइटी को समझना चाहते हैं। अब बैरियर से मतलब है प्रॉब्लम, कुछ कुछ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है हर ट्रैवलर को। गाइज आसान नहीं है आज के समय की तरह भैया वो नहीं आ गया कि आप गूगल ट्रांसलेट यूज़ कर लोगे अगर आपको लैंग्वेज अच्छे से नहीं आती है तो। आज के ज़माने की तरह नहीं कि आपके सामने अगर कोई मोबाइल लेके आ जाएगा और पूछेगा हाय आप कैसे हो, तो आप जवाब दोगे। जैसे आजकल हम लोग जो है इतनी अपनी प्राइवेसी मैटर हमें नहीं करते, ठीक है, we are very friendly with people with modern time, ठीक है, हम व्लॉग्स बनाते हैं, हम शॉर्ट्स बनाते हैं। पुराने ज़माने में लोग बहुत प्राइवेसी को पसंद करते थे, वहाँ के लोग अनजान व्यक्ति से नहीं बोला करते थे। इनफैक्ट तुम खुद इमेजिन करो कि तुम सड़क पे चल के जा रहे हो, कोई फ्रेंच मैन आ जाए, कोई और आ जाए और एकदम से तुमसे बात करने लगे तो तुम डर जाओगे। अगर तुम बहुत एक्सट्रोवर्ट हो तो शायद तुम बात कर लो, बट अगर कोई तुम मेरे जैसे इंट्रोवर्ट हो तो तुम डर भी सकते हो कि अरे नहीं यार पता नहीं कौन है, हम इनसे बात क्यों करें। तो ऐसा ही होता है कि बहुत सारे ट्रैवलर जब आते थे तो लोग उनसे इंटरेक्ट नहीं करते थे ज़्यादा। In fact we were Indians, तो हम तो बहुत ही प्राइवेसी को अपनी पसंद करते थे, तो ये इनको बैरियर फेस करना पड़ता था। तो यही आपका टॉपिक है 4.1 ओवरकमिंग बैरियर्स टू अंडरस्टैंड। तो क्या क्या बैरियर यानी कि प्रॉब्लम फेस करने पड़ते थे ट्रैवलर्स को, और स्पेशली अल्बेरूनी ने भी करे थे जब भी वो जो है किसी भी कंट्री में लैंड करते थे या जब वो इंडिया में लैंड करे बेसिकली तब। तो सबसे पहले तो संस्कृत बहुत डिफरेंट है अरेबिक और पर्शियन से, तो उनको समझना, लैंग्वेज का बैरियर बहुत बड़ा था।
ईजिली नहीं आप संस्कृत की चीज़ों को अरेबिक और पर्शियन में ट्रांसलेट कर सकते थे। दूसरा, रिलीजन, बिलीफ और प्रैक्टिसेस का बहुत डिफरेंस था, बिल्कुल अलग रिलीजन इंडिया का, ठीक है, बिल्कुल अलग बिलीफ, कल्चर, प्रैक्टिसेस थी। तीसरा, इंडिया के लोग बहुत सेल्फ ऑब्जर्व थे, जो मैंने कहा ना प्राइवेसी बहुत पसंद करते थे, इंसुलैरिटी को पसंद करते थे, अपने में रहना पसंद नहीं, भाई तुम कौन हो, हम नहीं बोलते तुम्हारे से। तो इसलिए वो एक बहुत बड़ा उनका थर्ड बैरियर था, क्योंकि लोकल पॉपुलेशन के बारे में आप कैसे जानोगे, लोकल लोगों से। अब राजा महाराजा तो बात कर लिया करते थे, राजमहलों की बातें तो पता चल जाएंगी, बट असल ज़िंदगी में लोगों की क्या होता था वो जान पाना मुश्किल होता था, क्योंकि लोग बात नहीं करते थे आसानी से, ठीक है। अब अल बिरूनी जो है डिपेंडेंट रहते थे, जो कुछ भी कुछ उन्होंने अपनी बुक के अंदर लिखा, वो कैसे रहते थे डिपेंडेंट, उन्होंने हमारे सारे ब्यूटीफुल, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो हमारे हिंदू स्क्रिप्चर्स हैं वो उन्होंने सारे पढ़े, ठीक है। उन्होंने ब्राह्मण्स के साथ जो है रहकर संस्कृत सीखी, और देखो गाइस वो कितनी, कितना इंडिया आके उन्होंने वो चीज़ें पढ़ी जो पढ़नी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। जैसे उन्होंने वेदास को पढ़ा, ठीक है, उन्होंने पुराण्स पढ़ी, उन्होंने भागवत गीता पढ़ी, उन्होंने पतंजलि का वर्क पढ़ा, उन्होंने मनुस्मृति पढ़ी, और इससे उनको आप खुद ही समझ सकते हो कि कितनी गहरी नॉलेज मिली होगी इंडियन सोसाइटी की। और उन्होंने अपनी जो है, उनमें ना मतलब जो अपनी राइटिंग्स है उनमें बहुत सारे पैसेजेस हमारे इन इंपॉर्टेंट स्क्रिप्चर्स में से लिखे हैं, ठीक है जी। तो अब जो है अल बिरूनी ने डिस्क्रिप्शन दिया था एक चीज़ के ऊपर जो सबसे इंपॉर्टेंट वो था इंडिया का कास्ट सिस्टम के ऊपर, और उसको उन्होंने पैरेलल यानी कि उसको दिखाया कि हाँ ये दूसरी सोसाइटी में भी इस तरीके से होता है। तो उन्होंने कहा कि ये जो कास्ट सिस्टम है ये सिर्फ इंडिया में ही जो है नहीं होता, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ही जो हमने जो है अपने चैप्टर थ्री में पढ़ा था किनशिप कास्ट एंड क्लास में, दैट हमारे यहाँ पे चार जो है वर्ण्स होते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्रा, एंड उसके बाद में आउटसाइड द वर्ण सिस्टम होते हैं चांडाल्स। तो उन्होंने कहा कि ये जो है वन सिस्टम जैसे इंडिया में है, ये सोशल हायरार्की जो है वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि इंडिया में है, बहुत सारी और जगहें भी है वहाँ पे भी सेम टू सेम ऐसी नहीं तो कुछ डिफरेंट तरीके की हायरार्की जो है वो फॉलो होती है। जैसे कि उन्होंने कहा पर्शिया में, एंशियंट पर्शिया में चार सोशल कैटेगरी, चार कैटेगरी बताई थी।
तो उन्होंने
पहली नाइट्स और प्रिंसेस की, दूसरी हो गई मॉन्क्स और फायर प्रीस्ट की, तीसरी हो गई लॉयर, फिजिशियन, एस्ट्रोनॉमर और अलग साइंटिस्ट की, और फाइनली होती थी पीजेंट एंड आर्टिसंस की। तो ये चार सोशल कैटेगरी वो कहते थे कि पर्शिया में भी थी। उन्होंने कहा कि ये सोशल कैटेगरीज है, इसका मतलब ये तो नहीं था कि जो है मेन वर कंसिडर्ड अनईक्वल, नहीं, इस्लाम में all men were considered equal. Only difference जो किया जाता था वो था ऑब्जर्वेंस ऑफ पाइटी। पाइटी मतलब अपना, मतलब जिस तरीके से जो है आप कनेक्ट कर रहे हो गॉड से, जिस तरीके से आप जो है आ, मतलब आपका जो रिस्पेक्ट है टुवर्ड्स योर रिलीजन उस पर, ठीक है, तो आपका जो फेथ है टुवर्ड्स योर रिलीजन वो डिफरेंट होता था एक इंसान का दूसरे इंसान से इन इस्लाम, उसमें जो है थोड़ा डिफरेंस होता था, वरना all men were considered equal in Islam, ठीक है। बट जैसा कि वन सिस्टम में जो है हायरार्की थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्रा, सबके अलग अलग रोल्स असाइन थे, डिफरेंस होते थे, ठीक है, उन्होंने कहा इस्लाम में ऐसा नहीं था, इस्लाम में ऑल मेन वर इक्वल। ठीक है जी। अब नेक्स्ट जो उन्होंने अपने व्यूज़ दिए थे वो दिए थे अनटचेबिलिटी पे, या आप कहो कॉन्सेप्ट ऑफ पॉल्यूशन के ऊपर। उनका बिल्कुल भी मानना नहीं था, वो भी बिल्कुल सख्त विरोध करा उन्होंने अनटचेबिलिटी का, एंड जो हमारा यहाँ पे जो सिस्टम चलता था किसका, द नोशन ऑफ पॉल्यूशन का। उन्होंने कहा कि ये चीज़ तो पॉसिबल है ही नहीं वर्ल्ड में कि आप किसी चीज़ को कहो कि वो प्योर नहीं होगी। उन्होंने कहा हमारे अर्थ पे जो भी चीज़ है वो प्योर हो जाती है अपने आप ही, हमारा नेचर ऐसा है कि वो हर चीज़ को प्योर कर देता है। अगर कोई चीज़ पॉल्यूट हो भी गई है तो वो अपने आप जो है प्योर हो जाएगी, तो कोई पॉल्यूट रहेगा ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने इस चीज़ का एग्जाम्पल दिया, जैसे कि सन जो है, जो हमारा सूरज होता है, वो, अ, एयर को क्लीन करता है, जो भी एयर में कुछ गलत पार्टिकल्स हैं उनको जो है वो क्लियर कर देता है। जो सॉल्ट होता है सी वाटर में, वो सी वाटर को जो है पॉल्यूट होने से बचाता है। तो इसलिए उन्होंने अल बिरूनी ने कहा कि life on earth would have been impossible, जो है concept of social pollution intrinsic to caste system was according to him contrary to the laws of nature. तो उन्होंने कहा जब हमारी अर्थ ही ऐसा नहीं कर रही है कि किसी चीज़ को पॉल्यूटेड नहीं रहने देती है, प्योर कर देती है, तो ये चीज़ हमारी सोसाइटी में होना it's against the law of nature, ठीक है, उनका ये मानना था, ठीक है। तो अल बिरूनी ने, जैसे कि आपको पता है, वेदास पढ़े, पुराण पढ़े, तो उन्होंने तो प्रॉपर वन सिस्टम के बारे में डायरेक्टली हमारे जो है रिलीजियस टेक्स्ट से पढ़ा था। तो ऐसा भी होता था कि रियल लाइफ में कई बार जो है जो कुछ भी लिखा होता था उसको कई जगहों पे फॉलो नहीं करा जाता। जैसे आपने किनशिप वाले चैप्टर में पढ़ा था कि जो वन सिस्टम है बहुत जगहों पे फॉलो होता था, कुछ कुछ एक्सेप्शंस हमेशा होते थे, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पे गिवन है कि काफ़ी बार एक्सेप्शंस है हमारी कंट्री के अंदर भी, जैसे कि एग्जाम्पल गिवन है अंत्यजा। अंत्यजा कौन होते हैं? अंत्यजा को अगर हम ट्रांसलेट करें तो उसका मतलब होता है बॉर्न आउटसाइड द सिस्टम। अब अंत्यजा जो होते थे हमारी इंडियन सोसाइटी के अंदर यहाँ पे, वो लोग कौन होते थे? वो वन सिस्टम के बाहर आते थे, हमारी सोशल कैटेगरी के बाहर रहते थे वो। बट ऐसा नहीं था कि उनको इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं करा जाता था। इनफैक्ट अंत्यजास को जो पीजेंट्स और जो ज़मींदार्स होते थे वो एज इनएक्सपेंसिव लेबर की, चीप लेबर की तरह वो उनसे अपने काम करवाया करते थे फार्म के ऊपर, ठीक है। And while they were often subjected to social oppression they were included within economic network. तो उनके साथ भेदभाव तो होता था, डिस्क्रिमिनेशन तो हो रहा था, बट इकोनॉमिक नेटवर्क में उनको जो है इंक्लूड करा गया था, ठीक है जी। तो ये आपको बस कुछ कुछ रिमाइंडर्स देते रहते हैं ये। अब आया next topic, Ibn Battuta and the excitement of the unfamiliar. तो ये बहुत ही प्यारा सी छवि बनाते हैं हमारी कंट्री की, बहुत प्यारी प्यारी चीज़ हमारी कंट्री के बारे में इन्होंने अपनी बुक में लिखी थी, ठीक है। तो इब्न बतूता दिल्ली आए थे फोर्टीन सेंचुरी में, और फिर ये चाइना भी गए, नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका भी, तो बहुत जगह घूमे हैं ये, बहुत सारी श्राइन्स में ये विज़िट करा इन्होंने, बहुत लोगों के साथ इन्होंने बहुत टाइम स्पेंड करा, जज रहे ये, तो इन्होंने बहुत सारे कल्चर्स को जिया। ये शहरों में भी रहे और बहुत सारी लैंग्वेजेस भी ये बोलते थे, अरेबिक, पर्शियन, टर्किश, बहुत सारी लैंग्वेजेस ही बोलते थे। तो ये बहुत लोगों से बात कर पाते थे और आइडियाज़ शेयर कर पाते थे, ठीक है। अब इन्होंने अपनी बुक के अंदर सबकी स्टोरीज लिखी, बड़े-बड़े राजाओं की, महाराजाओं की, जो क्रूअल भी थे, जनरस भी थे, मैन वुमेन की लाइफ के ऊपर, सब कुछ इन्होंने अपनी बुक के अंदर लिखा था। और तभी जो रीडर्स थे इनकी बुक से ना काफ़ी इम्प्रेस हुए थे, ठीक है। और वो इसलिए ये सब चीज़ें लिखते थे कि जो रीडर्स कभी इंडिया आ ही नहीं सकते या कहीं जा ही नहीं सकते, कोई चाइना कभी जा ही नहीं सकते उस ज़माने के लोग, तो वो वहाँ के लोगों के बारे में पढ़ के काफ़ी इम्प्रेस हो गए। तो इनका इब्न बतूता का राइटिंग स्टाइल कुछ ऐसा था। अब इन्होंने एक चीज़ बहुत ही बढ़िया से लिखी थी हमारे इसमें जो है वो लिखी थी the coconut and the paan. तो इब्न बतूता ने यहाँ आके कोकोनट देखा था तो वो काफ़ी खुश हो गए थे। उन्होंने कोकोनट को एक बच्चे की तरह सा डिफाइन करा था और जो हरा वाला कोकोनट होता है उसको भी डिफाइन करा था। तो उन्होंने अलग ही तरीके से कोकोनट को जो है डिफाइन करा था क्योंकि उनकी जो ऑडियंस थी वो कोकोनट से फेमिलियर नहीं थी। और इवन पान को भी कि पान कैसे बनता है पूरा का पूरा, उसका पूरा प्रोसीजर उन्होंने लिखा और उन्हें बहुत अच्छा लगा था पान, वो भी उन्होंने अपनी बुक में लिखा था। तो अब टॉपिक नंबर 5.2 आता है Ibn Battuta and Indian cities, ठीक है। तो इब्न बतूता ने हमारी सिटीज़ को एक बहुत ही ना ऐसे जश्न वाला माहौल की तरह दिखाया कि इंडिया की सिटी के मार्केट, जैसे आज भी हम निकलते हैं ना शाम को घूमने, भाई ये दुकानें खुल रही हैं, कुछ लोग स्कूटी पे हैं, कुछ गाड़ियों में है, कोई टिक्की खा रहा है तो कोई छोले भटूरे खा रहा है तो कोई रो रहा है मम्मी टॉय दिला दो, और हसल बसल रहती है हमारी शहरों में, हमारे बाज़ारों के अंदर। वही चीज़ देख के ये इम्प्रेस हो गए थे। इन्होंने देखा कि हमारी जो सिटी है वहाँ बहुत रिसोर्सेज है, डेंसली पॉपुलेटेड है और प्रॉस्पर है, है एक्सेप्ट वॉर इन्वेजन। वॉर भी हुआ है हमारे यहाँ, इन्वेजन भी, फिर भी हमारी सिटीज़ बहुत प्रॉस्परस थी, ठीक है। इब्न बतूता ने कहा कि हमारी जितनी भी सिटीज़ थी वो काफ़ी क्राउडेड थी, कलरफुल मार्केट्स थे, बहुत सारे गुड्स स्टैक रहते थे, ऐसे नहीं कि खाली पड़े हैं बाज़ार, भरे रहते थे स्टॉल सारे के सारे। और उन्होंने दिल्ली को as a vast city define करा with a great population, the largest in India. फिर उन्होंने दौलताबाद जो है महाराष्ट्र में उसको डिफाइन करा एंड उन्होंने बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे इंडिया का जो बाज़ार है वो सबको एक्सप्लेन करा। तो उन्होंने कहा था कि बाज़ार तो हब होता था कल्चरल एक्टिविटी का, ज़ोर शोरों से वहाँ पे कुछ ना कुछ होता ही रहता था। मोस्ट ऑफ द बाज़ार में मॉस्क भी होता है, मंदिर भी होता है, and in some of them at least spaces were marked for public performances by dancers, musicians and singer. तो बहुत सारे ऐसे स्टेजेस लगे होते थे वहाँ डांस, म्यूजिक और सिंगिंग होती रहती थी। Ibn Battuta was particularly concern with explaining prosperity of town. तो इन्होंने इंडिया के जो शहर हैं उनकी प्रॉस्पेरिटी दिखाई एंड जो है उन्होंने ये चीज़ों को बहुत अच्छे से अपनी जो है ना उसके बारे में लिखा था। बट इन्होंने कहा इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे विलेजेस को उन्होंने इंपॉर्टेंस नहीं दी। उन्होंने दिखाया कि ये जो रियल वेल्थ है इस कंट्री की वो आ विलेजेस से रही है, क्योंकि विलेजेस में फार्मर्स काम कर रहे हैं और वो फार्म प्रोड्यूस निकाल रहे हैं और वो बिकता है, फिर उसी से तो कमाई होती है। तो उन्होंने सिग्निफिकेंट पोजीशन जो है विलेजेस को भी दी थी, ऐसा नहीं था कि खाली शहरों की ही तारीफ़ें करी थी। एग्रीकल्चर के बारे में नेक्स्ट उन्होंने बताया कि कितना इंपॉर्टेंट इंडिया में एग्रीकल्चर कितने अच्छे वे में होता है और उससे हमारी बहुत वेल्थ जनरेट होती है। Ibn Battuta found Indian agriculture very productive because of fertility of the soil. इन्हें हमारे कंट्री आगे समझ में आया कि हमारी तो मिट्टी बहुत उपजाऊ है और उससे हमारे फार्मर एक साल में दो क्रॉप भी उगा पा रहे हैं और हमारा जो एग्रीकल्चर वो बहुत ज़्यादा ही क्या कह सकते हो आप, बहुत उपजाऊ है। He also noted that the subcontinent was well integrated with inter Asian networks of trade and commerce. और उन्होंने देखा कि हमारी कंट्री जो है ना वो वेस्टर्न एशिया से भी बहुत कनेक्टेड थी, साउथ ईस्ट एशिया से भी कनेक्टेड थी, और हम लोग ह्यूज प्रॉफिट्स कमा रहे थे। आर्टिस्ट एंड मर्चेंट हमारे आते हैं, हम चीज़ों को बेच रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं एंड हम बहुत पैसा कमा रहे थे। इंडियन टेक्सटाइल, हमारा जो एक क्लॉथ होता है मसलिन का, वो इतना इंपॉर्टेंट क्लॉथ था हमारी कंट्री का, उसको इतने महंगे रेटों पे बेचा जाता था, उसको अफोर्ड ही अल्ट्रा रिच लोग, राजा महाराजा नोबल्स कर सकते थे, वो बिकता था। सिल्क, ब्रॉकेट, सैटिन, इंडिया की textile was in great demand. Ibn Battuta informs us that certain varieties of fine muslin were so expensive that could be worn only by the nobles and the rich. तो कुछ वैरायटी मलमल के कपड़े की ऐसी होती थी कि भाई अमीरों, अमीर के भी नहीं, बहुत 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 अमीर वाले ही उसे अफोर्ड कर पाते थे। अब इतनी तारीफ़ें उन्होंने करी, उसके बाद उन्होंने a unique system of communication 5.3 topic में हमारे पोस्टल सिस्टम के बारे में भी बहुत तारीफ़ करी थी। तो इन्होंने कहा कि इंडिया की जो ट्रेड रूट्स है, सबसे बड़ी बात तो ये है कि बहुत सारे गेस्ट हाउसेस बने हुए हैं रास्ते में। जैसे आप एक शहर से दूसरे शहर में जाते हो, पचास-पचास दिन लग जाते थे पहुंचने में, तो आराम घर जो होते हैं उस ज़माने में ये कहा जाता था, इन धर्मशाला है, ठीक है, रुकने के जो जगहें होती हैं वहाँ पानी लगा है, खाना पीना है और कमरे भी हैं कि आराम से आप रात रुक सकते हो, रेस्ट कर सकते हो। धर्मशाला से आज के समय पे भी अगर आपके पापा टूर पे जाते हैं, तो जैसे दूसरे शहर जा रहे हैं, फिर फादर इज बिजनेसमैन, जो भी कोई जॉब भी करते हैं, तो वो जा रहे हैं कहीं टूर पे, तो क्या होगा भाई, होटल में रुकना पड़ेगा, कोई रिश्तेदार है तो उसके घर रुके, वरना होटल में। तो ऐसे ही जब ये ट्रैवलर घूम रहे हैं, ट्रेडर्स मर्चेंट्स इंडिया आ रहे हैं और घूम रहे हैं, तो ये नहीं बंदोबस्त नहीं था, नहीं भैया, होटल, गेस्ट रूम्स, इन, धर्मशाला सब खुले हुए थे। तो ये चीज़ उन्हें बहुत अच्छी लगी थी कि हाईवे खाली नहीं पड़े थे हमारे। Ibn Battuta was also amazed by the efficiency of postal system. तो उस ज़माने में भी हमारा पोस्टल सिस्टम बहुत अच्छा था, ठीक है। मर्चेंट्स बहुत जल्दी जल्दी इंफॉर्मेशन सेंड कर पाते थे लॉन्ग डिस्टेंसेस को भी, और गुड्स भी पार्सल हो जाते थे ऑन शॉर्ट नोटिस। जैसे अभी हम पार्सल्स मंगाते हैं, थोड़ा बहुत उस ज़माने में भी ये चीज़ों को प्रैक्टिस किया जाता था। पोस्टल सिस्टम इतना ज़्यादा एफिशिएंट था कि अगर 50 दिन लगते थे दिल्ली से सिंध आने में, बट अगर न्यूज़ रिपोर्ट स्पाइस, स्पाइस कौन जो डिटेक्टिव्स होते हैं राजा के, वो 5 दिन के अंदर पोस्टल सिस्टम से ये खबर पहुंचा देते थे सुल्तान को। तो ऑब्वियसली पोस्टल सिस्टम तो फास्ट ही होना चाहिए, कोई साजिश हो रही है सुल्तान के खिलाफ, 50 दिन बाद पता लगेगी तो तब तक तो साजिश पूरी हो जाती, तो 5 दिन तक पता लग जाती थी, ठीक है जी। अब आया नेक्स्ट टॉपिक हमारा Bernier and a degenerate east. तो अब आप वापस आ रहे हैं हम बर्नियर के ऊपर, फ्रैंकोइस बर्नियर, जिनका ही बहुत बिक्री हुई थी, बिक्री हुई थी जिनकी किताब की, क्योंकि उन्होंने इंडिया की इमेज को इन्फीरियर दिखाया था। अब हम उनका पढ़ेंगे कि एक्चुअली में उन्होंने ऐसा क्या लिख दिया था इंडिया के बारे में, ठीक है जी। तो चलो देखते हैं।
तो Francois Bernier belong to a different intellectual tradition. He was far more occupied with the comparing and contrasting what he saw in India with the situation of Europe in general and France in particular, focusing on situation which he considered depressing. इतनी मैंने पढ़ा क्यों है? क्योंकि मैं बता रही हूँ कि मैं आगे कुछ रीड नहीं करूँगी, मैं तुम्हें बता दूँगी, खुद रीड करूँगी तो तुम्हें दिखेगा अरे दीदी ने तो इतनी आसान भाषा में बता दिया। तो बेसिकली इनका काम क्या था, मैंने जैसे तुम्हें बताया कि ये क्या करते थे, ये इंडिया की सिचुएशन को यूरोप से कंपेयर करते थे और पर्टिकुलरली फ्रांस से कंपेयर करते थे because he was a Frenchman. Compare करके बता। इन्होंने मुगल एम्पायर के समय पे इन्होंने विजिट करा था इंडिया को, तो उसके बारे में इन्होंने बहुत ही एक्सटेंसिव वे में लिखा था, ठीक है। तो अगर हम कंपैरिजन की बात करें तो इन्होंने कॉन्स्टेंटली मुगल इंडिया को कंटेम्प्रेरी यूरोप यानी कि फ्रांस से पूरा कंपेयर करा था और यूरोप से, ठीक है। इनकी रिप्रेजेंटेशन में Indian works on the model of binary opposition, मतलब कि इनका बाइनरी ऑपोजिशन पे लिखते थे अपने काम को। कोई भी चीज़ इंडिया की है तो बुरी है भैया, बाहर की है तो अच्छी है। जो भी कुछ इन्होंने लिखा उसमें इंडिया को एक नंबर नीचे दिखाया गया कि भाई इंफीरियर इन्होंने हमें शो करा। He also perceived the high difference hierarchical so that India appeared to be inferior to Western world. मैं खुद से नहीं कह रही हूँ ये बात, लिखा है उन्होंने, ऐसा लिखा जैसे कि यही शो हो रहा था कि इंडिया जो है इंफीरियर है टू द वेस्टर्न वर्ल्ड, ऐसा कुछ इन्होंने लिखा था, ठीक है। 6.1 the question of land ownership. अब इन्होंने ऐसा क्यों लिखा था, क्या रीज़न था जो ऐसे इंडिया की इमेज दिखा रहे थे, तो इनके अपने रीजंस थे जिस वजह से ये लिख रहे थे, ठीक है। तो Bernier difference between Mughal India and Europe was the lack of private property. इन्होंने कहा कि ये जो इंडिया की सिचुएशन अच्छी नहीं है मुगल इंडिया की, उसका रीज़न ये है कि तुम लोगों ने तो प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउ नहीं कर रखी है लोगों को, एंड इट्स नॉट गुड. जितनी भी प्रॉपर्टी है वो तो सुल्तान की है, वो तो राजा की है, या फिर उसके आगे जो है वज़ीर हो गए उनके, उन सब के पास है। जो लोकल आदमी है उसके पास तो प्राइवेट प्रॉपर्टी है ही नहीं। And he was a firm believer of private property. उन्होंने वो कहते थे कि भाई प्राइवेट प्रॉपर्टी तो लोगों के पास होनी ही चाहिए, and crown ownership of land को वो हार्मफुल मानते थे एक राज्य के लिए भी और उसके लोगों के लिए भी। But who own the land in Mughal empire, तो इसलिए उन्होंने इस बात पे, इसलिए वो इंडिया की इमेज ऐसी दिखाते थे। ही थॉट दैट इंडिया के अंदर जो मुगल एम्पायर है उसका जो एम्परर है, जो उसका सुल्तान है, राजा है, वो सारा का सारा लैंड ओन करता है और वो उसको अपने नोबल्स, जो उसके नोबल कैटेगरी के लोग थे, उनके बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर देता था, और इस वजह से हमारी इकोनॉमी पे बहुत इफेक्ट पड़ रहा है। This perception was not unique to Bernier but is found in most traveller accounts of 16 to 17 century. सिर्फ बर्नियर ने ही ये बात नहीं कही, बहुत सारे ट्रैवलर्स ने ये बात कही कि ये चीज़ इंडिया में सही नहीं थी। मुगल एम्पायर में जो ये चीज़ शुरू हुई कि क्या हुआ कि सारा जो लैंड है वो किसके पास है, राजा के पास है या उसके बड़े-बड़े अमीर अमीर नोबल के पास है, ठीक है। तो उससे आम जनता के हाथ में तो कुछ जाता ही नहीं था, कोई लैंड होता ही नहीं था, और उससे हमारी इकोनॉमी डेवलप नहीं हो रही थी। Bernier views on the Mughal empire, और अगर मुगल एम्पायर पे उन्होंने अगर वचन तुम उनके सुन लोगे जो उन्होंने बोले तो तुम हैरान हो जाओगे। वो कहते थे भिखारियों के और जंगलियों के राजा थे मुगल एम्पायर के लोग। खुद से नहीं कह रही हूँ, बेगर्स एंड बारबेरियन, बेगर मतलब भिखारी, बारबेरियन मतलब जंगली।
इन्होंने ऐसा कहा कि जो इंडिया के सिटी और टाउन है वो रुइंड है, सड़ी हुई है, ख़राब है, कंटेमिनेटेड विद इल एयर, गंदी हवा चल रही है, पॉल्यूटेड हवा। इसकी जो फील्ड्स हैं वो ओवर स्प्रेड है विद बुशेस। जो हमारे खेत हैं वहाँ पे खेत नहीं है, वहाँ पे वो झाड़ लगी हुई हैं, वहाँ पे बिल्कुल ही ऐसे बुशेस लगी हुई हैं जिन पे फ्रूट फ्रूट कुछ नहीं है, ठीक है। And full of pestilential marshes, pestilential marshes मतलब बीमारियों का दलदल है इनके यहाँ की सड़कें। And all this was because of one reason, crown ownership of land. उन्होंने कहा ये सब इसलिए क्योंकि क्राउन ओनरशिप ऑफ लैंड है, सारा लैंड, लैंड मतलब सारी ज़मीनें हैं ही जब राजा की, तो जो लोग हैं वो कुछ कर ही नहीं पाते हैं डेवलपमेंट के लिए, ये उनका कहना था, ठीक है जी। Effect of absence of property, अब उन्होंने ये बात बताई जो मैंने तुम्हें कह दिया ना कि लोगों के पास ज़मीनें नहीं है, इसका इफेक्ट था, वही चीज़ उन्होंने कहा कि ये एब्सेंस ऑफ प्रॉपर्टी का इफेक्ट क्या होता था। Owing to crown ownership of land, argued Bernier, land holders could not pass on their land to their children. अब देखो कैसा होता है, पापा की ज़मीन बेटे को चली जाती है, बेटी को भी जाती है, ठीक है। आज we are living in a time जहाँ पे हम इक्वालिटी रखते हैं, बट पहले यही होता था कि पापा की ज़मीन लड़के को जाती थी, ठीक है, उसकी उसके बेटे को, उसकी उसके बेटे को, ठीक है, ये चलता है, ठीक है। बट इन्होंने कहा भाई अब यहाँ पे क्या था कि जब ज़मीन एक इंसान की खुद की तो है ही नहीं, तो अपने लड़के को क्या वो पास ऑन करेगा, सब कुछ ही किसका है, वो राजा का है। तो इस वजह से, इस एब्सेंस की वजह से लोग जो है ना वो इम्प्रूव नहीं कर पा रहे थे। अब जब वो काम कर रहे हैं ना तो वो अपने मन से नहीं करते थे, वो जो लैंडलॉर्ड्स होता था उसके कहने पे काम करते थे और लैंड की प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव नहीं करते थे। इससे इंडिया का एग्रीकल्चर भी रुइन हो रहा था और पीजेंट्स के ऊपर ऑपरेशन भी बहुत हो रहा था, तो इस वजह से वो जो है उनका लिविंग का स्टैंडर्ड डिक्लाइन हो रहा था। तो ये उन्होंने क्या कह रहे हैं वो, उन्होंने ये कहा देखो एक लैंड है, जैसे एक कंपनी होती है ना तो कहा जाता है कि भाई कंपनी के जो मालिक है उसको टेंशन होगी भाई प्रॉफिट हो, एम्प्लॉयज़ तो जाने हैं काम करके घर आ जाएंगे, ठीक है, उनको थोड़ी प्रॉफिट का हिस्सा मिल रहा है, वो तो काम करेंगे आएंगे। अब क्या था भाई लैंड सारा का सारा है तो किसका, राजा का, उन्हें काम करना है, उस काम का उन्हें पैसा मिल जाएगा, ठीक है, उनका तो लैंड है नहीं। अगर उनका अपना लैंड होता है एक फार्मर का तो वो कहेगा भाई मैं बहुत मेहनत करूँ, मैं बहुत सारी फसल उगाऊँ, अच्छी फसल उगाऊँ, बेचूंगा, जो प्रॉफिट होगा अपने पास रखूँगा, कल को ये लैंड मेरे बेटे का होगा। अब उन्हें पता है ये तो मेरा नहीं है ना, प्रॉफिट मेरा है, मैं तो बस काम कर रहा हूँ। तो वो काम जो करते थे वो अपनी मेहनत इतनी नहीं कर पाते थे, वो अपना हंड्रेड परसेंट नहीं देते थे, और इस वजह से इंडिया का एग्रीकल्चर की जो प्रोडक्टिविटी थी वो गिर रही थी। और क्योंकि लोगों पे इतना अत्याचार होता था, जो बड़े-बड़े एरिस्टोक्रेसी क्लास थी वो पीजेंट पे अत्याचार करते थे, टैक्सेस लेते थे, उनसे टैक्सेस लेते रहते थे। तो जो पीजेंट्स थे, जो बहुत सारी पॉपुलेशन हमारे इंडिया की पीजेंट ही थी, तो वो पॉपुलेशन का जो लिविंग स्टैंडर्ड था वो बहुत लो होता जा रहा था, इतनी गरीबी में चले गए थे हमारे यहाँ के लोग इनके सिस्टम की वजह से।
ठीक है, अब देखो बर्नियर ने तो ये प्राइवेट प्रॉपर्टी के बारे में बहुत कहा कि ये बहुत गलत है, पीजेंट्स पे अत्याचार हो रहे हैं, उनसे इतना पैसा लूटा जा रहा है। तो उस पर अबू फैज़ल कहते हैं, अबू फैज़ल कौन थे? क्रॉनिकलर थे अकबर के रेन के, अकबर के बारे में ये लिखा करते थे। इन्होंने लिखा और इन्होंने बताया अपने अकाउंट के अंदर कि ये जो लैंड रेवेन्यू है ये रेम्यूनरेशन ऑफ सोवरेनिटी है, कि ये जो हम खेती करवा रहे हैं फार्मर्स और बदले में रेवेन्यू उनसे ले रहे हैं, जो टैक्स हम उनसे ले रहे हैं, ये रेम्यूनरेशन ऑफ सोवरेनिटी है। सोवरेनिटी मतलब क्या होता है, रेम्यूनरेशन सोवरेनिटी मतलब क्या होता है कि ये हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि अगर वो इस यहाँ पे रह रहे हैं, हमें रेवेन्यू दे रहे हैं, तो बदले में हम उन्हें प्रोटेक्शन दे रहे हैं। प्रोटेक्शन किस चीज़ का, कि बाहर से कोई आके उनको लूट नहीं कर रहा है, कोई हमलेबाजी नहीं कर रहा है।
So what he said
That Mughal empire के पास जो ये फार्मर्स पैसा दे रहे हैं ये लैंड रेवेन्यू नहीं है, ये तो उनके प्रोटेक्शन का टैक्स है कि हम तुम्हें बचा रहे हैं, बदले में टैक्स दो, ये रेंट नहीं है। It is possible that European traveller regarded such claims as rent. अब यूरोपियन ट्रैवलर्स को ये लैंड रेवेन्यू, कि उन्हें लगा ज़मीन तो है नहीं लोगों की, ये लैंड रेवेन्यू उनको जो है रेंट इसलिए लगा क्योंकि लैंड रेवेन्यू की डिमांड बहुत ज़्यादा थी। तो उनको क्या लग रहा था कि ये जो लैंड है उस पर किराए पे फार्मर काम कर रहा है और किराया में जितनी भी वो कमाई होती थी उससे आधे से ज़्यादा का तो उसे टैक्स ही पे कर देना होता था, तो भाई वो तो बेचारे बहुत ही गरीबी में जी रहे थे। However this was actually not a rent और इवन अ लैंड टैक्स। ये ना तो रेंट था ना ही लैंड टैक्स था। इसके बारे में आप नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट चैप्टर में, जो एट्थ चैप्टर है ना आगे आने वाला, उसमें और अच्छे से पढ़ाऊंगी, ठीक है। अब बर्नियर ने जब ऐसे लिखा कि इंडिया के अंदर जब ये मुगल एम्पायर का रूल था तो क्राउन ओनरशिप थी लैंड की, सब कुछ ही राजा के अंडर में होता था, तो उससे बाकी फ्रेंच और बाकी अलग अलग फिलोसोफर भी इन्फ्लुएंस होते, तो उन्होंने पढ़ा, उन्हें लगा सच बात है, उन्होंने खुद आगे तो कुछ नहीं देखा था। तो एक फ्रेंच फिलोसोफर मॉन्टेस्क्यू थे, उन्होंने क्या करा, उन्होंने इस चीज़ को दिखाया Orient despotism, according to which rulers in Asia, the Orient और the east. तो ओरिएंट किसको कहा जाता है? ईस्ट कंट्रीज़ को। हम कौन है? ईस्टर्न कंट्रीज है, एशिया का ईस्टर्न साइड में। तो उन्होंने एक थ्योरी बनाई अपनी कि जो ओरिएंट रूलर्स हैं वो डिस्पोटिक रूलर हैं, यानी कि एब्सोल्यूट रूल करते हैं, अत्याचार करते हैं अपने लोगों के ऊपर। They enjoyed absolute authority over their subject, अपनी प्रजा के ऊपर, और वो अपनी इस प्रजा को बिल्कुल भी जो है केयर नहीं करते हैं, गरीबी में पड़े रहने देते हैं, सारा का सारा लैंड जो है राजा के पास रहता है, प्राइवेट प्रॉपर्टी का तो नामो निशान नहीं है। According to this view everybody except the emperor and his nobles barely manage to survive. ऐसी ऐसी थ्योरीज बनने लग गई थी बर्नियर के इस अकाउंट के बाद में, ठीक है। कार्ल मार्क्स ने भी जब ये चीज़ों को पढ़ा और समझा, जैसे जैसे बताया गया, तो कार्ल मार्क्स ने एशियाटिक मॉडल ऑफ जो है प्रोडक्शन बनाया। अब इसमें कार्ल मार्क्स ने क्या करा कि इंडिया में और बाकी एशियन कंट्रीज़ में जो है कॉलोनियलिज्म से पहले जितना भी सरप्लस था वो किसके पास जा रहा था, जितना भी सरप्लस था यानी कि जो भी प्रॉफिट है, चाहे वो लैंड हो चाहे कुछ भी हो, वो था राजा के पास में, यानी कि स्टेट के पास में। This led to the emergence of a society that was composed of a large number of autonomous and जो है इगैलिटेरियन विलेज कम्युनिटी, यानी कि कुछ लोग तो ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा अमीर हो गए, जो बहुत ही मतलब ऑटोनॉमस है, उन पर बहुत पावर है, और दूसरे हो गए विलेज की कम्युनिटीज़ हो गई, यानी कि विलेजेस हो गए। Imperial courts provided over these villages और जो इंपीरियल कोर्ट्स है वो इन विलेजेस कम्युनिटी के ऊपर रहती हैं और वो जो है जब तक फ्लो ऑफ सरप्लस आता रहता है वो उनको जो है क्या है वो टैक्स देते रहेंगे विलेज के लोग। यही सिस्टम चल रहा है इंडिया के अंदर। जो विलेजर्स हैं वो अपना प्रॉफिट तो कमा नहीं रहे और इस वजह से जो है अब पूरे के पूरे इस एरिया की जो इकॉनमी है वो स्टैगनेट हो गई है। बट हाउएवर तुम चैप्टर एट में पढ़ोगे कि इंडिया का एग्रीकल्चर सिस्टम इससे बहुत डिफरेंट था, जैसा बर्नियर ने दिखाया और जैसा लोग उस समय पर समझ रहे थे। अगर हमारे रूरल सोसाइटी की बात करें सिक्सटीन और सेवनटीन सेंचुरी की, तो हमारे यहाँ पे सोशल इकोनॉमिक डिफरेंसेस बहुत सारे थे, ठीक है। बहुत बड़े बड़े ज़मींदार भी हुआ करते थे, बट बर्नियर ने तो क्या कहा कि भैया लैंड ओनरशिप किसी पे थी ही नहीं, बहुत गरीबी थी, फार्मर बहुत गरीब था, बहुत बड़े बड़े ज़मींदार भी होते थे जिन पे सुपीरियर राइट्स होते थे, बहुत राइट्स होते थे जो उन्हें राजा खुद देता था, ठीक है। और अनटचेबल लैंडलेस लेबरर्स होते थे जो लैंड पे काम करते रहते थे। बहुत बड़े पीजेंट भी होते थे जो हायर करते थे लेबर को और कमोडिटी प्रोडक्शन करते थे, और स्मॉलर पीजेंट भी होते थे जिन पे छोटा मोटा लैंड है और उसको जो है वो अपना उगा के उस पर सब्जी वगैरह वो वो बेच के अपना सबसिस्टेंस चलाते थे। 6.2 टॉपिक a more complex social reality. इसमें हमें बताया गया है कि बर्नियर ने जो है जो कुछ भी हमारे बारे में दिखाया था वो रियलिटी से काफ़ी डिफरेंट था। उसको लगता था कि उसने अब आर्टिसंस के बारे में भी इंडिया के बताया कि जो आर्टिसंस थे उनका तो कोई प्रॉफिट ही नहीं होता था, वो जो है अपनी मैन्युफैक्चरिंग की जो क्वालिटी है ना वो इम्प्रूव करने की कोशिश ही नहीं करते थे क्योंकि सारा प्रॉफिट तो स्टेट ले जाता था। आर्टिसंस क्या हो गए, जो कोई कपड़ा बना रहे हैं, कोई गहना बना रहे हैं, कुछ बना रहे हैं, कुछ बना रहे हैं, वो कह रहे हैं बेचारों को तो कोई प्रॉफिट मिलता ही नहीं था, तो वो अपनी क्वालिटी गिराए जा रहे हैं कि हमें क्या काम करने की फ़ायदा, हम क्यों इतनी मेहनत करें, सारा प्रॉफिट तो वो ले जाएगा, ओनर ले जाएगा। ओनर कौन है सब चीज़ों का? राजा है, राज्यसभा है, पूरा का पूरा स्टेट है। At the time same time उन्होंने क्या कहा, vast quantities of world's precious metal flowed into India. तो वर्ल्ड का कोई भी मेटल होता था ना, गोल्ड है, हीरा है, पन्ना है, वो सब इंडिया से होता हुआ ज़रूर जाता था। कहीं ना कहीं इंडिया में तो गोल्ड और सिल्वर का एक्सचेंज होता ही रहता था। और जो है ऐसा नहीं था कि गाइस हमारे यहाँ पे प्रॉस्परस मर्चेंट्स नहीं थे, बहुत बड़े बड़े मर्चेंट्स हुआ करते थे, बड़े बड़े व्यापारी हुआ करते थे जो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड में भी जो है इंक्लूड होते थे। अब पॉपुलेशन इन टाउन, अब देखो क्या था हमारे इंडिया में उस समय जो टाउन की पॉपुलेशन थी, जो लोग शहर में रहते थे वो बहुत ज़्यादा थे as compare to western Europe. Western Europe में बहुत लोग ना गाँव में रहते थे और शहरी पॉपुलेशन कम थी, गाँव के ज़्यादा थे। अब इंडिया में शहरी लोग ज़्यादा थे तो ये तो अच्छी बात है ना, अर्बनाइजेशन है हमारे यहाँ पे, शहरी लोग ज़्यादा है तो मतलब मॉडर्न जगह है, डेवलप्ड जगह है। तो इन्होंने बर्नियर ने इस पर भी कहा कि नहीं, कोई मॉडर्न और डेवलप वेवलप कुछ नहीं है, इंडिया में जो टाउन की पॉपुलेशन है वो सिर्फ एक कैंप टाउन थे। कैंप टाउन मतलब क्या हुआ कि ये जो मुगल राजा लोग थे इन्हें बड़ा शौक था अपनी कैपिटल इधर से उधर जो है घुमाने का, तो ये कभी कहीं जाते थे अपना राज्यसभा लेके, कभी कहीं जा रहे हैं, कभी कहीं जा रहे हैं, कभी कहीं जा रहे हैं। तो जहाँ जहाँ पे राजा जाता था या उसके लोग जाते थे, वो जब टाउन बनता था तो वहाँ बहुत हसल पसल चहल वहल रहती थी।
वो टाउन बहुत प्रॉस्परस होता था। फिर राजा कहता था नहीं जी भैया मैं तो कहीं और जा रहा हूँ, तो वहाँ जो है चहल पहल हो जाती थी। तो जिस टाउन में पहले राजा आया था तो वहाँ बहुत डिक्लाइन हो जाता है, वो बिल्कुल जो है वो तभी चलती है उस जगह की इकोनॉमी जब राजा बैठा है। जब राजा वहाँ से चला जाता है तो वो टाउन का डाउनफॉल आ जाता है। तो इंडिया में कैंप टाउन्स थे, ऐसा नहीं था कि सारे टाउन्स में बहुत इकोनॉमी चल रही है और सारे टाउन बहुत वाइब्रेंट है, बहुत पैसा कमा रहे हैं वो जो है शहर। नहीं, जब राजा आता था तब शहर में बहुत काम काज होता था, बाजार चल रहे हैं ये वो, बट राजा के जाते ही ठप पड़ जाता था सब कुछ, ये इनका कहना था, ठीक है। As in the case the question of land ownership, Bernier was drawing an oversimplified picture. But जो बर्नियर ने जो कहा ना ओनरशिप, लैंड ओनरशिप के ऊपर, वो उन्होंने ऊपर ऊपर से देख के बता दिया। हमारे इंडिया का लैंड ओनरशिप सिस्टम बहुत डिफरेंट था, जो आप चैप्टर 8 में पढ़ोगे। अगर काइंड्स ऑफ टाउन की बात करें तो ये नहीं कि कैंप टाउन थे जहाँ राजा गया, नहीं, हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग टाउन थे। हड़प्पन सिविलाइजेशन से आपको पता है, नागेश्वर बालाकोट आपने पढ़ा, छनोदरो, लोथल, तब से बन रखे थे हमारे तो अलग अलग सेंटर्स, तो अब भी थे ऑब्वियसली। तो वो उन्होंने हमें बताया कि ऐसा नहीं था कि सिर्फ कैंप टाउन्स थे, मैन्युफैक्चरिंग टाउन अलग होते थे, ट्रेडिंग टाउन अलग होते थे, पोर्ट टाउन अलग होते थे, सेक्रेड सेंटर्स अलग होते, पिलग्रिमेज टाउन अलग होते थे, धार्मिक स्थल अलग है, तीर्थ स्थल अलग है, ट्रेडिंग टाउन अलग है, पोर्ट टाउन अलग है, और उनकी अलग अलग एग्जिस्टेंस होती थी। बहुत अमीर मर्चेंट भी होते थे और बहुत प्रॉफिट भी कमाया जाता था हमारे इन टाउन्स के अंदर, ठीक है। अब सोसाइटी की अगर हम बात करें तो मर्चेंट्स के ऊपर यहाँ तो उन्होंने बताया ही नहीं बर्नियर ने अपनी किताब के अंदर, बट हमारे यहाँ पे जो है merchants often had a strong community और किन टाइज, बड़ी बड़े घराने होते थे इन मर्चेंट्स के। मर्चेंट मतलब व्यापारी, इतने अमीर होते थे व्यापारी कि बहुत फेमस होती थी इनकी फैमिलीज, काफ़ी अमीर होते थे। जैसे कि एक बहुत फेमस मर्चेंट्स के फैमिली का जो ग्रुप है उसको कहा जाता है Mahajans.
In urban
Urban centres such as Ahmedabad, the Mahajans were collectively represented by the chief और the merchant community who was called the Nagar Sheth. तो इन्होंने अपनी अपनी कम्युनिटीज़ बना रखी थी और बहुत बड़े बड़े मर्चेंट्स थे। Other urban group includes professional classes. अब ये तो उन्होंने बताया नहीं, इंडिया का बस एग्रीकल्चर बता दिया और वो पीजन्स बहुत डाउनफॉल में रह रहे हैं। ये नहीं बताया कि हमारे यहाँ फिजिशियंस भी थे, हकीम वे, टीचर्स थे, पंडित, मुल्ला, लॉयर, वकील कह लो आप, पेंटर्स, आर्किटेक्ट्स, म्यूजिशियन, कैलीग्राफर सब होते थे। While some dependent on imperial patronage, बहुत सारे तो इंपीरियल पैटर्नेज पे डिपेंडेंट होते थे कि राजा जॉब लगवाएगा या राजा का ही एरिया में काम हो रहा होगा। कुछ लोग सेल्फ मेड भी होते थे, खुद की मेहनत से अपनी सोसाइटी में जगह बनाते थे। लास्ट टॉपिक आता है आपका वुमेन स्लेव, सती एंड लेबरर्स। तो सबसे पहले अगर स्लेव्स के बारे में बताऊँ तो जितने भी ट्रैवलर्स आए उन्होंने स्लेवरी के बारे में ज़रूर लिखा है इंडिया में आके। स्लेवरी सिर्फ ऐसा नहीं है इंडिया में चलती थी, ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत जगहों पे स्लेवरी चलती थी। समटाइम्स जो है लोगों को तो मतलब ये स्लेवरी नेचुरल लगने लग गया था उस ज़माने में, बट ये एक बहुत बड़ा भेदभाव था जो लोगों के बीच में होता था, ठीक है। अगर स्लेव की अगर आपको बात बताऊँ तो उस ज़माने में मार्केट में सब्जी और फल, आम और खरबूजे की तरह स्लेव्स बिकते थे। औरतें और आदमी खड़े होते थे और लोग उनको जो है ख़रीद के ले जाते थे, घर में सफाई कराएंगे, इनसे डांस करवाएंगे, इससे पंखे साफ़ करवाएंगे, इससे अपनी गाड़ी उठवाएंगे, वो पालकी जो होती है उसे उठवाएंगे, ये हमारे घर में कुछ काम करेंगे, कुछ इस तरीके से। गिफ्ट में लोग एक दूसरे को स्लेव दे देते, लो तुम्हारे को 200 गुलाम गिफ्ट करता हूँ, इस टाइप से। इवन इब्न बतूता जब मोहम्मद बिन तुगलक से मिलने जा रहे थे तो वो कुछ स्लेव्स खरीद के लेके जाते हैं और काजू बादाम वगैरह लेके जाते हैं, ठीक है, या नहीं काजू बादाम तो उन्होंने एक गवर्नर को प्रेजेंट करे थे, किसके गवर्नर को, मुल्तान के गवर्नर को, ठीक है। एंड एक बार मोहम्मद बिन तुगलक जो है इब्न बतूता को बताते हैं कि एक बार वो अपने एक प्रीचर से जिनका नाम था नसीरुद्दीन इतना खुश हुए थे कि उन्होंने उनको 100 टोंक दिए थे, यानी कि, अ, 100,000 टोंक दिए थे, यानी कि 1 लाख सिक्के दिए थे और 200 स्लेव दिए थे उसे खुश होके। It appears from Ibn Battuta's account that there was a considerable differentiation among slaves. Even slaves में भी डिफरेंसेस होते थे। जो फीमेल स्लेव्स होती थी उन्हें कम पैसों में बेचा जाता था और मेल स्लेव्स को ज़्यादा पैसों में बेचा जाता था, ठीक है। अ, कुछ फीमेल स्लेव्स होती थी जिन्हें राजा सुल्तान के यहाँ पे जो है जो बेचा जाता था, जिससे वो वहाँ पे डांस करेंगी और जो है म्यूज़िक परफॉर्म वगैरह करेंगी। कुछ जो होता था जैसे कि, अ, जो हो गई फीमेल स्लेव्स होती थी, वो सुल्तान ना क्या करते थे अपने डिटेक्टिव्स की तरह नोबल्स के पास जो है रखवा देते थे कि भाई वो वहाँ से हमें खबर भेजेंगी। जो उनके नोबल्स वगैरह थे ना, जो उन, वो राजा सब कुछ थोड़ी खुद करता था, उसकी अपनी पूरा सेनापति हो गए, ये हो गया, वज़ीर हो गया, ये वो सब नोबल्स को जो वो देते थे, वो उनके यहाँ पे अपने अपने स्लेव्स रखते थे खबर के लिए। Slave were generally use for domestic labour. Domestic labour में तो सब लोग स्लेवरी अपने घर में नौकरानियों की तरह परमानेंट रखते थे, इतने सस्ते मिल जाते थे कि हर कोई 2 स्लेव्स अफोर्ड कर लेता था फीमेल स्लेव घर के काम के लिए। पाली किन उठाने के लिए, पालकी जो होती है ना वो उठाने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होता था, ठीक है जी। अब आता है नेक्स्ट, अ, जो है हमें पढ़ना है वो है सती प्रथा के ऊपर। अब फ्रांकोइस बर्नियर ने सती प्रथा के बारे में जो है अपनी जो है अकाउंट में लिखा है। Not surprisingly Bernier chose the practice of sati for a detailed description. और उन्होंने सती प्रथा को ही डिटेल में बताया, बाकी चीज़ों को इतना डिटेल में उन्होंने वुमेन रिलेटेड नहीं बताया था, इसको बहुत ज़्यादा बताया। He noted that while some women seem to embrace death cheerfully, other were forced to die. उन्होंने बताया कि कुछ वुमेन होती थी जो चीयरफुली डेथ को एम्ब्रेस करती थी, जब उनके हस्बैंड की डेथ होती थी तो वो भी उनके साथ में जो है, अ, अपने को जो है फ्यूनरल पायर पे वो जला लेती थी खुद को, वो भी सती हो जाती थी उनके साथ में, वो भी डेथ हो जाती थी उनकी भी। बट जो है, अ, कुछ होती थी जिन्हें फोर्सफुली फोर्स करा जाता था ये करने को, ठीक है। अब उन्होंने इसके बारे में बहुत डिटेल दिया, रादर देन कि वो बाकी चीज़ें भी हमारे इंडिया वुमेन के बारे में बताए, इसी चीज़ को हाईलाइट करा। उन्होंने ये नहीं बताया कि वुमेन की जो लाइफ थी वो ऑल चीज़ों में भी जो है, अ, व्यस्त रहती थी, एग्रीकल्चर भी करती थी, हमारे यहाँ की औरतें नॉन एग्रीकल्चर वर्क भी करती थी। इवन मर्चेंट फैमिलीज जो बड़ी बड़ी, जैसे हमने महाजन पढ़े, उनकी जो वाइफ्स होती थी ना वो तो बहुत ज़्यादा उनका से होता था बिजनेस के अंदर।
Likely that और
Women were confined to the private spaces to their home. तो ऐसा नहीं था कि इंडिया में उस ज़माने में वुमेन का कोई काम नहीं था, बस घर रहो और बंद रहो, नहीं, बट इन्होंने ऐसा ही दिखाया था।
नाउ अगर हम कंक्लूड करें इस चैप्टर को तो देखो हमारे यहाँ बहुत सारे ट्रैवलर्स आए, बहुत सारे ट्रैवलर्स गए। उन्होंने जो देखा वो उन्होंने अपने नज़रिए से बताया। काफ़ी कुछ हमें पता चला है, ऐसा नहीं है सब झूठ बोला है सबने, बहुत कुछ हमें पता चला है, बट बहुत कुछ चीज़ें ऐसा है सब्जेक्टिव होती है जो उनके नज़रिए से छूट गई हो। अगर हम उस ज़माने में होते हम कुछ और लिखते, but still we thank our travellers कि उनकी वजह से हमें इतना कुछ समझने को मिला है। तो विद दिस ये चैप्टर आपका एंड होता है। और आपने देखा कि कैसे बड़े बड़े ट्रैवलर्स हमारे यहाँ पे आए, पहाड़ों के ऊपर जंगल पार कर कर के, ठीक है, तो जैसे वो निंजा हथौड़ी घूमता रहता है, वैसे बहुत सारे हमारे यहाँ पर ट्रैवलर्स आए। उन्होंने इंडिया के बारे में खूबसूरत बातें लिखी, कुछ कमियां दिखाई इंडिया की, जो सच्चाई भी दिखाई, बुराई भी दिखाई, अच्छाई भी दिखाई, एंड यहाँ पे आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अब एग्रीकल्चर रिलेटेड वाला जो टॉपिक है, अगर उसमें आपका थोड़ा कंफ्यूजन हुआ होगा जैसे यहाँ पे दिखाया है, तो वो चैप्टर एट में सब क्लियर हो जाएगा जब आपको इंडिया का एग्रीकल्चर इस समय का उसमें सब समझ में आएगा। तो मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ हम अगला चैप्टर पढ़ेंगे Bhakti Sufi tradition, one of the most important chapter of this history का syllabus. And bye bye, best of luck. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इंस्टाग्राम से जाके नोट्स ले सकते हो, सब्सक्राइब कर दो, और बाकी सभी चैप्टर्स को पढ़ना है किसी भी सब्जेक्ट की ह्यूमैनिटीज़ के, so go and check out the playlist in the description box. Bye bye.